रे कृष्णा सबको गीत दिख रहा है आज हमें ये पहले गीत गाएंगे गुपिनाथ ममनी वेदन सुनो ममनी वेदना सुनो गोपिनाथ ममनी वेदना सुनो ममनी वेदना सुनो गोपिनाथ ममनी वेदना सुनो ममनी वेदना सुनो गोपिनाथ ममनी वेदना सुनो आमारा भरसा तुमी गोपिनाथ आमारा भरसा तुमी आमारा भरसा तुमी गोपिनाथ आमारा भरसा तुमी तुमरा चारा ने लोईनु शाराणा तुमरा किंकार आमें के मने शाधी बे मरे गोपिनाथ के मने शाधी बे मरे ना जाने भाकती कर्मे जड़माती पोड़े छी सम्सार घोरे कर्मे जड़माती पोड़े छी सम्सार घोरे साकली तुमारा माया गोपिनाथ साकली तुमारा माया नाही मामा बाला ज्यानसु निर्मला स्वाधिन नाही ये काया नियत चरने स्थान गोपिनाथ नियत चरन स्थान त चरने स्थाना नियत चरने स्थाना मांगे ये पावर कांधिया कांधिया करोहे करूणा दाना ये पावर कांधिया कांधिया करोहे करूणा दाना तुमी तो सकली पारों गोपिनात तुमी तो सकली पारों तुमी तो सकली पारों दुर्जाने तारी ते तोमरा शकती के आछे पापीर आरो के आछे पापीर आरो तुमी क्रीपा पारा वारा गोपिना तुमी क्रीपा पारा वारा तुमी क्रीपा पारा वारा जीवेरा कारणे असिया प्रपंचे लिला कोईले सुविस्तारा जीवेरा कारणे असिया प्रपंचे लिला कोईले सुविस्तारा आमी की दोशे, दोशी गोपिनात, आमी की दोशे, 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 आसुर साकल, पाईलो चरण, विनो दाथा किलो बोसी, विनो दाथा किलो बोसी, मामानी वेदाना सुनो गोपिनात, मामनी वेदाना सुनो, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, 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 Hare Hare Hare, Hare Hare, Hare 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 Hare, Hare Hare Hare, Hare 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 Hare, Hare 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 Hare, Hare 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 Hare, Hare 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 राम राम हारे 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 क्रिष्णा राम राम हारे क्रिष्णा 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 राम हारे क कृिश्ना कृिष्णा और फिर मह ड़े कृष्णा कृष्णा क्रीष्णा कृष्णा Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Hare Hare, Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hare, Hare Hare Hare, Krishna Krishna, Hare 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 Hare, Hare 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 Rama Hare, Rama Rama, Rama Hare Hare, Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna Krishna, Krishna Krishna Krishna, Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 जया क्रिष्णा बलराम जया क्रिष्णा बलराम जया क्रिष्णा बलराम जया गोरा निताए गोरा निताए जया गोरा निताए जया जया प्रभुपाद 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 जया श्रीला प्रभुपाद निताई गोरा हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल, निताई गोरा हरी बोल जयोम विष्णुपाद परम्हंस परिवराज काचारिया श्टो तरत सधी डिवाइन ग्रेश श्रिया भैचर नारविंद भक्ति वेदान्त महराज स्वामि श्रिला प्रोपाद की जयोम विष्णुपाद परम्हंस परिवराज काचारिया श्टो तरत सधी डिवाइन ग्रेश ला भक्ति सिद्धान्त सरस्वति गोश्वामि महराश श्रिला प्रोपाद की अनन्त गोटी वैष्ण व्रिंद की नामाचार श्रिला हरदाश ठाकुर की प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्या प्रभु नित्या अनन्द श्रियद्वैत्ग दाधार श्रिवाशादी गोष्वर भक्त व्रिंद की जैशुशी राधा, कृष्ण गोप गोविनाथ, शाम कुंड, राधा कुंड, गिरी गोरधन की, ब्रज भूमिशीर वरंदावन धाम की, नोदुप श्री माया पुरधाम की, पुरुशोत्तम छेत्र श्री जगनात पुरधाम की, गंगा माय जमना माय की, स्वाम वेद गौर भक्त वरंदिकी निताय गौर प्रेवानन्दे All Glories to the Assembled Devotees All Glories to the Assembled Devotees All Glories, All Glories, All Glories To Shri Guru and Shri Gauranga Gaur Haribhol गुरवे गौर चंद्राया राधिकाय तदाले कृष्णाय कृष्णा भक्ताया तद भक्ताया नमो नमहा ए श्री सनातन प्रभो करुणांबराशे ए रूप दुरुगत जनेक दयावलोक ए भट्य युग्मस्मते रगुनात दास श्री जीव मे कृतमंदमते दयांतराथ ये री द्रशी भगवतो गतिरात्मवादा एकांतितो निगमिभी प्रतिपाधितानह तुष्यंत्व दब्रकरुणा स्वक्रतेन नित्यम को नामतत्प्रतिकरोति विनोदपात्रम नमाओं विष्णुपादाय कृष्णा प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी इतिनामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवानी प्रचारिने निर्विशेशा शुन्यवादी पाश्यात्यदेशतारिने जै श्री कृष्ण चैतन्या प्रभू नित्यानन्दा श्री अद्वेत अगदाधारा श्री वासादी गुर भक्त वृंदा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे यो अंत प्रविष्यम अमवाच्यम इमां प्रसुप्ताम संजीव यत्य खिलशाक्ति धरा स्वधामना अन्यां शहस्त चरण श्रवन त्वगादिन प्राणान नमो भगवते पुरुशाय तुभ्यम हृदियस्य प्रे रणया प्रवर्तितों हम वरा करूपो पीत अस्य हरे बद कमलं वंदे श्री चैतन्य दे वस्या अरे खृष्णा हम लोग चर्चा कर रहे हैं हर्दाश ठागूर के परम पावन चरित्र का भग्तों का चरित्र सुनने से बहुत लाब होते हैं जैसे एक सबसे पहले दिन ही में बोला था कि हमको भग्त बनना है हमको बनना तो भगवान है नहीं तो भग्तों के चरित्र को सुनके हमको ये पता चलता है कि भग्तों का आचरण किस प्रकार से होता है किस प्रकार से व पर नम्र होते हैं, क्या करते हैं, क्या नहीं करते हैं, यह सब हमको पता चलता है भक्तों के आचरोनों को देख के, और एक विशेश फायदा यह होता है, भक्तों के चरित्र को सुनने से, कि उनकी ध्रिण भक्ती के विशेव में, जब हम श्रवन करते हैं, तो हमारी जो अभी भक्ति पोली है, धीली है, वो भी ध्रिण हो जाती है, अभी हमारी भक्ति में बहुत कसर है, वो पोली है, पोली कहने का तातपर यह है कि उसमें अनन्यता का अभाव है, अनन्यता का अभाव है और आदर बुद्धी का अभाव है, भगवान गीता में बार बार इस अनन्यता शब्द के लिए बार बार जोर देते हैं कि भक्त को अनन्य होना चाहिए हम लोग अभी भक्त बने हैं भक्ति कर रहे हैं कक्षा सुनते हैं उसमें प्रेड़ना मिलती है भक्ति करने के लिए परन्तु जब भक्ति नहीं करते हैं सामान अवस्था में रहते हैं तो कई और भी फ़र जाती है। आंको लगता है, ठीक है, भगवान हो अच्छा है हमारे जीवन में, भगवान की हो बहुत अच्छा है। लगवान की भक्ती हो है किप्पटी है, और उसके साथ एह भी हो, थोड़ा इसनसार की चीजे ही हो। तो यह क्या होता है अनन्यता में कमी आ गई लेकिन भगवान किसके अपिक्षा करते हैं अनन्यता कई जगा भगवान गीता में अनन्य शब्द का प्रयोग करते हैं ऐसा नहीं कि हाँ हमारे घर में जो है टीवी है रेफिजरेटर है वासिंग मसीन है भगवान भी हो तो क्या दिक्कत है वो भी रहें साथ में वैसे नहीं होता है जब भगवान को प्राप्त करने की इच्छा एकदम तीवर हो जाती है और वही एक इच्छा रह जाती है और वो इच्छा इतनी प्रबल हो जाती है कि और सारी इच्छाओं को खा जाती है तो उसको बोलते हैं अनन्य इच्छा तो भक्तों के चरित्र को सुनने से हमारी इच्छा और प्रबल होती है और ध्रेड होती है और दूसरा एक बहुत बारी फाइदा ये होता है भक्तों के चरित्र को सुनने से कि हमारी साधन में एक आदर बुद्धी होती है. अभी हम जब करते हैं, मानलीजी किसी का फोन आ गया, तो फोन उठा के बात करने लगते हैं. यह काम बहुत जरूरी है, यह काम भजन तो बाद में भी हो जाएगा. कल हो जाएगा, आज नहीं हो जाएगा, क्या दिकत है? लेकिन यह कॉल अटेंड करना बहुत जरूरी है. तो यह क्या है? आदर बुद्धी का भाव है, अनादर बुद्धी हो गई बजन में. उसी प्रकार जब करते हैं, छप पंतरे के विचार मन में आते रहते हैं, यही भक्ती में पोला पन है. जब हम भक्तो के चरित्र को सुनते हैं, आचारियों के चरित्र को सुनते हैं कि कैसे हरदास ठागुर इतना ध्रणता से प्रतिदिन तीन लाख नाम जब करते थे. इतना धिर्ड थे कि कोई भी उनके सामने आ जाए वो उसको बिल्कुल भी परवाह नहीं करते थे वेश्या भी आ गई तब भी वो धिर्ड रहे अपने संकल के उपर वे प्रसाद भी नहीं पाते थे जब तक वो अपना नाम जब पूरा नहीं कर लेते थे तो इस प्रकार की धिर्ड़ता हमारे जीवन में होनी चाहिए और यह आती है भक्तों की क्रपा से, भगवान की क्रपा से तो आज जो हमने ये गीत पढ़ा, गोपिनाथ ममनिवेधन सुनो तो इस गीत में भक्ति वुनु ठाकुर इसी प्रकार की धिर्टा की और भक्ती की आकांशा भगवान गोपी नाथ से कर रहे हैं। वे भगवान गोपी नाथ से प्रातना कर रहे हैं। तो गोपी नाथ जो भगवान है वो हमारे प्रयोजन विग्रा हैं। संबंध अभिधे प्रयोजन, जो मदन मोहन है, वो संबंध विग्रा है, भगवान के साथ हमारा संबंध स्थापित करते हैं, अपने द्वारा, अपने प्रती आकरिष्ट करके, कि हम भगवान के दास हैं, भगवान हमारे स्वामी है, यह कार्य करते हैं भगवान श्री मदन मोहन और भगवान श्री गोविंद देव वो हमको साधन भक्ती में प्रविर्त कराते हैं अभिधे तत्त के वो विग्रह हैं कि किस प्रकार हमको भक्ती करनी है और भगवान गोपिनाथ यह प्रयोजन विग्रह है जब भक्ती करते करते उसका चित शुद्ध हो जाता है तो उसका हिरदय भगवान गुपिनाथ के द्वारा चुरा लिया जाता है तो ऐसे भगवान गुपिनाथ से भक्ति उन्हों ठाको प्रार्थना कर रहे हैं कि हे गुपिनाथ मम निवेदन सुनो मेरा निवेदन सुनिये मैं विशई हूँ विशव में लगा रहता हूँ दुर्जन हूँ और सदा काम रता हमेशा मैं काम में लगा रहता हूँ इस अंसार की जो वासनाए हैं उनको पूरा करने में लगा रहता हूँ इस अंसार के सब्द इस पर शुरू प्रस गंध को कैसे अपने लिए भोग किया जाए इसी का नाम काम है और इसी में मैं लगा रहता हूं किछु नहीं मोरा गुणा मेरे कोई भी अच्छे गुण नहीं है लेकिन हेगो पिनाथ अमारा भरोसा तुमी मेरा भरोसा तो आप ही है मैंने आप के चरणों की शरण ले ली है और मैं आपका दास हूँ तुमारा किंकर आमी हेगो पिनाथ जब मैं अपनी तरफ देखता हूँ तो मुझे आश्चर होता है कि के मोने शोधी बे मोरे और जड़ कर्म में मेरी मती प्रवित्त हो गई है, इस कारण से मैं इस घोर संसार में डूब गया हूँ, यह संसार घोर इसलिए है क्योंकि आप से अलग है, आपकी स्मृति को भुला देने वाला है, इसलिए संसार घोर है, ऐसे घोर संसार में मैं पढ़ गया हूँ हे गोपिनार सकली तुमार माया लेकिन ये सब आपकी ही माया है नाही मामबला ग्यान सु निर्मला स्वाधिन नहीं ये काया मैं आपकी माया के द्वारा फसा दिया गया हूँ मेरा स्वैम का इतना बल नहीं है ना तो मेरा ज्ञान इतना तीवर है, तीक्षण है, निर्मल है, कि मैं अपने बल से इस माय से पार हो पाऊं। और ये काया, ये शरीर भी अपने बस में नहीं है, हम सुबह उठना चाते हैं मंगला आती के लिए, लेकिन ये उठी नहीं पाते हैं, कई लोग बुलते हैं, तो ये शरीर भी अपने बस में नहीं है, गोपिनात, नियते चरणे स्थाना, मांगे पावर कंदिया कंदिया करो ह हे गोपिनाथ, मुझे अपने चरडों में स्थान दीजिए, मैं रो रो कर आप से इस करुणा की भीख मांगता हूं, तुमी तो सकल पारो, हे गोपिनाथ, आप सब चीज में समर्थ हैं, यह जो माया है आपकी है, अगर आप चाहें, तो इसको आग्या दे सकते हैं, और आपक बड़े दुरजनों को आपने तार दिया है, मड़े बड़े राच्छस आये, पूतना, अगासुर, बगासुर, इन सब को आपने भगवत गती प्रदान किया, अपने धाम को प्रदान किया, हे गोपिनाथ, तुमी कृपा पारवारा, आप तो कृपा के समुद्र हैं, भी आप उनके लिए आते हैं, कई बार हम देखते हैं कि हम मारे माता पिता बोलते हैं, जब तुम उस जगह पर जाना तो उनके घर में मत जाना, क्योंकि उनके घर से हमारी बंती नहीं है, तो कई बार अगर दुश्मनी होती है, तो लोग नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन भ बहुती जगत से तर जाते हैं, भगवान की प्रेव मैस्देवा को प्राप्त करते हैं, यह भगवान की कृपा है, इसलिए भगवान को बोलना है, तुम ही कृपा पारावारा, आप क्रिपा के समुद्र हैं, पारावारा मतलब समुद्र हैं, हे गोपिनाथ, आमी की दोशे द दाप्त कर लिये हैं, लेकिन भक्ति उन्हों ठागुर बोल रहे हैं, मैं यहीं पे रहे गया हूँ भोती जगत में, आप मेरे उपर कब कृपा करेंगे। तो इस परकार गोपिनात भगवान से प्राथना की जा रही है। तो हम आप कल के प्रसंग को यहीं से चालू करते कल हम लोग देख रहे थे कि कैसे हर्दाश ठागुर की नाम में कितनी ध्रड़ निष्ठा है। और चैतन महाप्रभु ने नाम के चमतकारिक प्रभाव को हर्दाश ठागुर के माध्यम से इस जगत में प्रकट किया। कल हम ने देखा कि कैसे उनको दंड दिया गया, 22 बजार में मार कोडे उनकी खाल खिश दी गई। लेकिन फिर भी वे नाम के प्रती इतना ध्रड़ थे कि उनका संकल्प था कि मेरे शरीर की बोटी-बोटी कर दी जाए, मुझे मार दिया जाए लेकिन फिर भी मेरे मुख से हरी नाम कभी नहीं बंद हो सकता। इतना ध्रड़ संकल्प था फिर बाद में कैसे वे अपनी इच्छा से मर गए और फिर अपनी इच्छा से फिर से जी गए और कैसे उन्होंने सारे यवनों को तारा सब के उपर कृपा दृष्टी की और फिर वहां से वो शांतिपूर मे वहीं पर रहते थे थे फुलिया गाओ में कल हम लोग चर्चा कर रहते हैं कि फुलिया गाओ में ही एक गुफा थी जहां पर रहें प्रते दिन अपना तीन लाख नाम जब किया करते थे और अदवेत आचारी के घर के घर में वो भिक्षा ग्रहन किया करते थे थे कल हम प्रादुर्भाव हुआ, तो ये दोनों अद्वेत अचार्या और हरिदास ठाकुर। उस समय शान्तिपूर में ही थे और जिस समय उनका प्रादुर्भाव हुआ, दोनों ही एकदम पागल की तरह नृत्य करने लगे। दोनों कृष्ण प्रेम में एकदम पागल जैसे हो करने लगे। सभी समझ नहीं पा रहे थे कि हो गया गया है। तो वास्तों में ये लोग जान गये थे कि चैतन महापुरू का प्राकट हो गया है। फिर उसके बाद चैतन महापुरू अपनी लीला कर रहे थे नवद्विप में और इसी सिल्सले में वे गया गया। गया में उन्होंने श्री ईश्रपुरी से दिक्षा ग्रहण की और पिर ईश्रपुरी के ही आदेश से वे नाम-Sंकिर्टन करना चालू कर दिये। पहले तो नाम-Sंकिर्टन कुछ सीमित जगहों पर होता था। कभी श्रिवास ठाकुर के आंगन में होता था, तो कभी श्री चैतन अमापरू के घर में होता था, तो कभी जो है चंदरशेखर आचारे इनके घर में होता था, नाम संकिर्तन, तो ये लिमिटेड लोगों के लिए था, कुछ ही लोगों के लिए ये नाम संकिर्तन होता था लेकिन फिर उसके बाद एक अवसर आया जब वहां का जो काजी था उसने भक्तों के किर्तन में विख्ण डाला अब उसका विरोध करने के लिए पहले बार श्री चैतन ये महाप्रभू ने हरिनाम संकिर्तन मंडली बाहर यात्रा निकाली हरिनाम यात्रा निकाली और उस यात्रा में हरिदाश ठाकुर ही मुखे नर्तक थे ऐसा था वही मुखे नर्तक थे और यही नहीं फिर उसके बाद चैतन महाप्रभू ने प्रचार करना चालू किया वे अपने भक्तों का ग्रूप बनाते और उनको भेशते कि जाओ प्रचार करो जाके। तो सबसे पहली जो प्रचार मंडली चैतन महापुरु ने निर्मान की। उसमें दो लोग थे नित्यानंद प्रभु और हरिदास ठाकुर। तो एक दिन चैतन महापुरु ने नित्यानंद प्रभु और हरिदास ठाकुर को बुलाया और उनको बोलते हैं। सुनो सुनो नित्यानंद सुनो हरिदास सर्वत्र अमार आग्या करहा प्रकाशा। सुनो नित्यानंद सुना हरिदास सर्वत्र अमार आग्या करहा प्रति घरे घरे गिया कराए भिक्षा। क्रिष्णा भाजा क्रिष्णा बॉल करा क्रिष्णा सेक्षा। सुनो नित्यानंद प्रव और हरिदास ठाकुर को बुलाया और बोले कि जाओ हे नित्यानंद और हे हरिदास जाओ सर्वत्र हर जगा जाओ घरो में जाओ घाटो में जाओ जहां भी लोग एकत्रित हुए हैं वहाँ पर जाओ और मेरी ये आज्या है कि तुम महाँ पर जाके भिक्षा मागो क्या भिक्षा मागो? कृष्ण भज़, कृष्ण बोल, कर कृष्ण सिक्षा, कृष्ण का भजन करो, कृष्ण का नाम बोलो, और जो भी कृष्ण बोले हैं कृष्ण की सिक्षा का पालन करो कृष्ण ही तुमारी माँ हैं, कृष्ण ही तुमारे पिता हैं, कृष्ण ही तुमारे जीवन सर्वस्व हैं, कृष्ण ही वास्तविक धन हैं और चैतने महापुरू ने आग्या दिये, देखो ये जो प्रचार का कार है, इसमें किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए, जो भी दिखे, जैसा भी दिखे, उसको इस प्रचार करना है, कृष्ण नाम का हरिनाम का प्रचार करना है, तुमको ये रत्ती बर भी तो ये लोग बड़ी विनम्रता से जगा जगा जाते थे, और लोगे के सामने गिर कर, उनके चड़नों में गिर कर भीक मांगते थे, कि भाईया हरिनाम जब करो, कृष्ण का नाम लो, कृष्ण ही तुमारे पिता है, कृष्ण ही तुमारे माता है, कृष्ण ही तुमारे ज वेक्ति से हीन देखते हैं, जब वेकिसी विक्ति को विषयों में लिप्त देखते हैं, तो उनके हदे को बहुत करश्ट होता है, तो इसलिए वे प्रचार का कार्य करते हैं, तो यहां पर नित्यानन्द प्रवो हरदाष्ट अगुर्, सब लोग घर घर जाते थे, यह दोनों करो, क्रिष्ण का नाम लो, जो भी क्रिष्ण बोले हैं, उसको करो, कई बाद तो नित्यानन्द प्रु हरदाष्ट अपने मुख में घास रख लेते थे, और फिर लोगों से प्रातना करते थे, यह बहुत विनमरता का चिन होता है, शायद यहां पर हम लोगों ज्यादा प जाते थे, तो दोनों लोग एक साथ ही यहां पर मान लेना चाहिए, अगला बाद अग्रोद पर्मानन्द नित्यानन्द राय पर्मानन नित्यानन अभी मान शुन्यनिताई नगरे बिडाय अधम अपतित जीवे द्वारे द्वारे गिया अरी नम महा मंत्र दीछे न बिलाईया जारे देखे तारे कहे दंते त्रिणा धोरी आमारे की नियालह बलगरहरी एतवले नित्यानन्द भूमें गड़ी जाए सोनारा पर्वत जेन धूले तेलो टाए हिन अवतार जारतीन जन्मीला लोचन बोले से इपापी एल आरगे लो तो यहां पर लोचन दाष्ठागुर बोल रहे हैं कि नित्यानन्द प्रभू आकरोध क्रोज से एकदम रहीत हैं अभिमान से एकदम रहीत हैं और वो नगर में घूम रहे हैं किसलिए चतन महापुरु की आग्या का पालन करने के लिए अदम हो पतिजी हो उसके घर घर पे जार हैं और हरिनाम महामंत्र की दिख्षा दे रहे हैं जिसको भी देखते हैं उसके सामने अपने दातों में त्रिन दवाकर बोलते हैं कि आप कृपागर के क्रिष्ट का नाम लो गवर हरी का नाम लो और ऐसा करने से मैं आपका नोकर बन जाओंगा और ऐसा बोलके तुरंद उसके चर्णों में गिर जाते हैं ऐसा लग रहा है कि कोई सोने का परवत भूमी में लोट रहा है इस अवतार नित्यानन्द प्रभू के प्रती जिसकी भी रती नहीं जन्मी वो पापी आएगा और जाएगा मतलब वो 84 लाख योने के चकर में बहुत उच्चिकुल के ब्रामभण लेकिन इनका आच्रण एकदम भ्रष्ट हो चुका था ये मदिरा के निसे में धुत रहते थे इनकी आखे एकदम तांबे के समान लाल रहती थी ये चोरी चमारी में लग गए थे और दुराचार करते थे कोई भी ऐसा पाप नहीं था इसे छूट गया था हल प्रगार के पाप में लिप्त होते थे जिसको भी देखते थे उसको पकड़ के खुब पीटते थे फिर उसको लूट लेते थे और अगर कोई नहीं मिलता था तो आपस मही एक दूसरे के बाल पकड़ पकड़ कर लड़ने लगते थे इतने बड़े देखते के समान ये लोग हो गए थे किसी के वश में नहीं थे ये एक दिन नित्याननप्रवू हरदाश ठाकुर जब उधर से गुजर रह थे इनके नजदीक से तो नहों ने नित्याननप्रू ने विचार कि यदि ये दोनों भक्त बन जाते हैं तब चैतने महाप्रू की म हरदाश ठाकुर के पीछे भागे उनको मारने के लिए तो दोनों जान बजा के भागे फिर अगले दिन और फिर नित्याननप्रू आए और उबली लंबी घटना है उनों ने दोनों का उद्धार किया चैतने महाप्रू की भी इनको किरपा प्राप्त हुई उकुल्मिलाग यह एक एश्वर पूर्ण लीला थी इसमें चैतन महाप्रू में भगवान नारायन का आवेश्वा नारायन तो स्वयम है ही लेकिन हमेशा भक्त भाव में रहते हैं लेकिन इस दिन जो नारायन भाव है वो प्रकट हो गया उन्होंने शालिग राम को उनकी सिंघासन से और चैतन महाप्रू जो भी भग्त है उनकी जो भी इच्छा है सब कुछ पूर कर रहे थे जो भग्त भगवान के जिस रूप का दर्शन करना चाह रहा था चैतन महाप्रू उसको उस रूप का दर्शन करा रहे थे तो बहुत भग्तों पर कृपा हुई होते होते मुरारी पर कृप्त हुई, मुरारी गुप्त को भगवान शी चैतने महापुरू ने अपने श्री राम स्वरूप का दर्शन कराया, क्योंकि वे राम भगते थे और उनको अपने भी स्वरूप, खुद के मुरारी गुप्त का जो हनुमान स्वरूप, उसका विदर्शन करा है और फिर उसके बाद ये सब हुआ उनके उपर कृपा हुई मुरारी गुप्त के उपर फिर चैतन महापरू ने याद किया हरिदास किदर है हरिदास को बुलाओ हरिदास को बुलाओ तो हरिदास ठाकुर सामने आते हैं और जैसी हरिदास ठाकुर सामने आते हैं तुरन चैतन महापरू अतिन्त भावुक हो जाते हैं और चैतन महापरू बोलते हैं कि हरिदास तुमारी जो देह है ये मेरी देह से भी बड़ी है और जो तुमारी जाती है वही मेरी भी जाती है अर्थात हम दोनों एक ही जाती है ये कहने का मतलब फिर चेतने महापरु बोलते हैं तुमको याद है वो दिन जब तुम बाइस बजारों में जलादों के द्वारा पीटे जा रहे थे मार कोडे तुमारी खाल खीच रहे थे मुझे जब भी मैं उस दिन का स्मरण करता हूँ तब तब मुझे बहुत दुखी हो जाता हूँ जब वो लोग तुमको पीट रहे थे तो तुमारा ये दुख मेरे से सहन नहीं हो रहा था मैं तुरंद वैगुंट से उतर आया चक्र लेके उन लोगों का संघार करने के लिए लेकिन मैं इधर आया तो मैं इधर क्या देखता हूँ कि तुम सुक से हरिनाम जब कर रहे हो और हरिनाम जब करते करते उन जलादों के लिए ही प्राथना कर रहे हो कि हे भगवान, इनको नहीं पता कि ये लोग क्या कर रहे हैं, इस दुएश के कारण, इस दुरोह के कारण और इस प्राद कारण, इनकी अवश दुरगती होगी, इनका अवश विनाश हो जाएगा, लेकिन हे क्रिपा सिंदू, आप क्रिपा कीजिए इन लोगों के उपर, इन तो इस प्रकार बारं-बार मुझसे प्रातना कर रहे थे हِर्दास, तब मैं चक्र चलाना तो चाहा रहा था, लेकिन मेरे हां से चक्र छूठी नहीं रहा था, मनला भगवान बोल रहा है कि मैं भी अपनी इच्छा से चक्र नहीं चला पा रहा था, फेर लेकिन तुमारे उ तो इसी को दिखाने के लिए चैतन महापुरू ने अपना उत्तरिय वस्त्र दिखाया, और अपनी पीठ सबके सामने की, तो उनकी पीठ एकदम लहू लुहान सी दिख रही थी, उसके पीठ के उपर चाबुक के बेतों के बर्तों के निशान थे, और बेतों की मार के निशान थे, सब देखके हरी हरी जो जो से चिलाने लगे, जब हरिदास्थाकुर ने चैतन महापुरू के इस प्रकार के अम्रित में वचनों को सुना, और अपने प्रती भगवान की कितनी कृपा है, अपने प्रती भगवान के भक्तवातसल्य को देखा, तो उसको सहन नहीं कर पा हैं, तेक्टन महापुरू ने उनको पुकारा, भोले हरीदास उठो, उठो और मेरे ऐश्वर्य को देखो, अब चैतन महापुरू का इस प्रकार कहना था, कि हरीदास ठाकुर में मानों फिर से प्राणों का संचार हो गया, उनको होश तो आ गया, लेकिन ऐश्वर्य को दे करने लगे और प्रभू से कहने लगे महाप्रभू से कि हे प्रभू, हे विश्वंभर, हे जगनात, आपकी मेरे उपर बड़ी कृपा है, मैं तो अत्यांत पतित हूँ, अत्यांत नीज हूँ, वाणाशन धर्म से बाहर हूँ, मलेच जाती में मेरा जनम हुआ है, मुझे जो उसको बहुत भारी पाप लगता है, और अगर किसी ने मेरा गलती से स्पर्ष कर लिया, उसको तो सचैल, कपड़े के साथ जाके गंगा में कूट करके उसको स्नान करना पड़ता है, ऐसी मेरी इस्थिती है, लेकिन मुझे हीन के प्रती भी आपकी इस प्रकार की कृपा, हे आपने शास्त्रों में बताया है कि कोई भी वेक्ती यदि आपका स्मरण करता है, तो उस स्मरण का ऐसा प्रभाव होता है कि चाहें वो किसी भी जाती का हो, किसी भी कुल का हो, धन हो उसके पास या ना हो, विद्या हो या ना हो, लेकिन अगिन यदि आपका स्मरण करता है तो उसको आप अपनी कृपा छत्रचाया में अवश रखते हैं और उसकी सब प्रकार की मुसीबत उसकी दूर कर देते हैं इतिहास इस बात का प्रमाण है ऐसा कहते हुए हरदाश टाकुर बहुत सारे इतिहास देने लगे वो बोलने लगे कि इसका प्रमाण द्रौपदी है जब द्रौपदी उस कौरों की सभा में डूब रही थी उस समय उसने दोनों हाथ उपर करके जोड से पुकारा हे कृष्ण, हे गोविंद, हे द्वारका वासिन और उसका ऐसा पुकारना था कि आपने तुरंथ साड़ी का उतार ले लिया वस्त्र का उतार ले लिया एक कवी ने लिखा है दस हजार गजबल घटयो, घटयो ना दस गजचीर दुशासन की भुजा थकित भई, वसन रूप भैशाम दस हजार हाथियों का बल रखने वाला दुशासन थक कर, चूर होकर गिर गया लेकिन वो दुशादी की दस गजची साड़ी नहीं खीच पाया भगवान ने वस्त्र का उतार ले लिया तो वो बोलने हैं कि ये स्मरण का प्रताप है दुशादी ने आपका स्मरण किया और उस वज़े से उसकी मुसीबत टल गई फिर वो बोलते हैं कि एक बार की बात है पारवती को डाकनियों ने घेर लिया कुछ चुडैलों ने घेर लिया और वो पारवती देवी को ही खाना चाहती थी उसमें पारवती देवी ने आपका स्मरण किया और आपके स्मरण का ऐसा प्रताप हुआ कि वो इस समस्या से दूर हो गए वो डाकनियों से बश गए फिर बोलते हैं कि आपका स्मरण तो प्रलाद ने किया प्रलाद को कितना मारने का प्रयास किया गया उसको उपर से नीचे फेक दिया गया, उसको विश्ट दे दिया गया, उसको दिगजों के पैर के नीचे कुछ अलवानों का प्रयास किया गया, उसको कितनी प्रिकार से मारने का प्रयास किया गया, लेकिन आपके स्मरण के बल से कोई भी मुसीबत उसको छू तक नहीं सकी, उल्टा आप ही प्रकट हुए और आपने हिरे निकष्पु को ऐसे चीर दिया जैसे चिटाई बनाने वाला घास चीर देता है। फिर बोलते हैं कि आपने आपका इस्मरंड पांड़ों ने किया। जब वो वनवास जहिल रहे थे उसमें दुरवासामुनी उनके पास आये। दुरवासामुनी अपने 10,000 सिश्चियों के साथ आये भोजन करने के लिए। लेकिन समस्या थी कि Dhopadhi ने पहले ही अक्षे पातर में से भोजन कर लिया था, उसको निरे निकलता नहीं, लेकिन दृस्पी निरौपदी और सारे पांडों ने आपका स्मरांड किया आपने तुरंत आये और उसके अक्षे पात्र में से जो शाक का अन्न था उसको खाया और फिर उसके बाद सारे जितने दुर्वासा उनके दस जार सिस्ट थे उनके सब का पेट भर गया मानों उन्होंने बहुत भारी भोज अभी अभी जल्दी में किया है और वे सब उदर से भाग गए और तो और कोई आपका स्मरण करने का नाटक भी करे जैसे अजामिल अजामिल ने कोई आपका स्मरण नहीं किया वो तो अपने पुत्र का स्मरण कर रहा था और वो भी यमराज के दूतों के भैसे लेकिन उस स्मरण का ऐसा प्रभाव हुआ कि उसके सारे पापनश्ट हो गए और उसको सद्गती प्रदान हुई उसको वेकुंठ बाद में प्राप्त होता है तो ये सब आपके स्मरण का प्रभाव है लेकिन हे विश्वंभर, हे प्रभु मैं आपके उस मरण रूपी धन से सर्वता हीन हूँ इस प्रकार में बारम बार अनेक प्रकार से भगवान के प्रार्थना कर रहे थे भगवान के गुण गा रहे थे तो होते गरते चैतने महापरु उनसे बोले कि हरिदास मेरी इच्छा है कि मैं तुमको कुछ देना चाहता हूँ इस त्रिलोकी में याथवाइस ब्रह्भांड के भी बाहर वैकुंठ में कुछ भी नहीं है जो मैं नहीं दे सकता तुमारी जो इच्छा है वो मांगो मैं तुमको देना चाहता हूँ हरदाश ठाकुर बोले महाप्रभू आपके दर्शन से बढ़का और और क्या हो सकता है मैं आपके दर्शन प्राप्त कर रहा हूँ मुझे और कुछ नहीं चाहिए तो चेतन महाप्रभू बोले लेकिन फिर भी कुछ मांगो मेरे लिए मांगो मुझे अच्छा लगेगा अगर तुम कुछ मुझे मांगोगे तो हरदाश ठाकुर बोलते हैं जैसे तो मेरी कुछ भी इच्छा नहीं है आपका दर्शन ही परयापता लेकिन फिर भी आप यदि बोल रहे हैं तो मेरी एक इच्छा है उसको कृपा करके पूर्ण कीजिए मेरी इच्छा यह है कि मैं अपने कर्मों के वशिभूत होकर किसी भी योनी में जाऊं तो वहां पर मुझे आपके चरणों का भजन करने वाले भगतों का उच्छिष्ट पराप्त हो तो यह देखिए हरदाष ठाकुर की कितनी विनम्रता है वो यह नहीं सोच रहे कि जनम के बाद मैं बैक होम बैक टू गाड़ एट चला जाऊंगा मैं भगवान के दाम चला जाऊंगा वहां भगवान का परिकर बन जाऊंगा भगवान की श्चिवा करूंगा वो अपने को इस योगे मान ही नहीं रहे वो यहीं माग रहे हैं कि मुझे भगतो के उच्छिष्ट प्राप्त हो जिससे मेरा चित हमेशा आपके चर्णों में लगा रहे है फिर एका एक फिर से वे विहवाल हो जाते हैं हरदाष ठाकुर और फिर बोलते हैं कि नहीं नहीं ये भी मेरे कोई अपराद का ही परिणाम है जो इतनी इस प्रकार की स्रिष्ट इच्छा मेरे हरदय में हो रही है मैं इस प्रकार की गती का लायक नहीं हूँ मैं तो नरक में गिराने लायक हूँ मैं तो रौरो ननक में गिराने लायक हूँ लेगन आप हैं कि मेरी सद्गती कराने पे दूले हुए हैं लेगन ये जो इच्छा आ रही है मेरे हदय में हो सकता है मेरे किसी अपराथ का परिणाम है कि इतनी स्रिष्ट इच्छा मेरे हदय में आ रही है मैं इसके लायक भी नहीं हूँ लेकिन आप कृपा करिये आप इश्वर हैं आप सरसमर्थ हैं आप मुझे को ये अवश्य प्रदान कर सकते हैं तो उसमें हरिदाश्ट ठागूर जो है बोलते हैं कि मुझे अपने घर का कुट्ता बना दी तो इसमें बोलते हैं क्रेमा भक्ति मया हैला प्रभु हरिदाश्ट पुना पुना करेका पुना पुराए आश्ट तो ये बोल रहे हैं हरिदाश्ट ठाकूर हे सची नंदन हे मेरे स्वामी आप मेरे उपर कृपा करें आप मुझे को कुट्ता बना दीजे कुकुर करिया मुरे राखभ भक्त घरे मुझे आपके भक्त के घर में कुट्ता बना दीजे जिससे मुझे आपके भक्त के उच्छिष्ट प्राप्त होता रहे ऐसा कहे कर हरिदाश्ट ठाकूर प्रेम भक्ती में हो गए और पुना पुना काकूसवर में यही प्राप्तना कर रहे था कि मुझे कुट्ता बना दीजे तो इसको सुनकर चतने महापुरू ने क्या उत्तर दिया चतने महापुरू कहे अपने भक्त को कुट्ता बनाने जाए उन्होंने महान आश्रवात दिया दाश्ठाकूर को वो बोलने लगे प्रभू बोले सुना सुना मुरअ हरिदा दिवासे को तोम संगे कईला जेवास फिलार धके तुमी जार संगे कहका था सिया वश्य आमा पाई वेकनाहिक अन्य था तो महापरों बोलते हैं कि हे हर्दास सुनो दिवसे को तुम संग कैला जय वास कोई यदि एक दिन भी तुमाए साथ रहा है अथवा तिलार धके तुमी जार संगे कहका था अथवा आधे तिल के लिए भी आधे छण के लिए भी यदि किसी ने तुमाए साथ बाद भी की है वो अवश ही मुझको प्राप्त करेगा इसमें कोई गड़बड बात नहीं है तुमारा जेकरे शद्धा तेकरे आमारे निरंतर आचियामी तुमारा शरीरे तुमी हे नसेवके आमारठ कुराल तुमी मुरे हे दाए बांधिला सवकाला वहाँ पर बोल रहे हैं कि जो भी तुमारे प्रती शद्धा करेगा वो मेरे प्रती पे शद्धा करेगा यानि तुमारे प्रती जो शद्धा करेगा सौबावी की उसकी मेरे प्रती शद्धा हो जाएगी निरंतर आचियामी तुमारे शरीरे मैं तुमारे शरीर में निरंतर निवास करता हूं तुमी हे न सेवके आमार ठकुराल तुम्हारे जैसे सेवक की वज़े से ही मेरी ठकुराई है मतलब मेरी भगवत्ता इसी जिसे है क्योंकि तुम जैसे भक्त मेरे पास है और तुम ही मोरे हिर्दय बंधीला सर्वकाल और तुमने अपने हिर्दय में मुझे हमेशा बांध लिया है कल भी हम इसका चर्चा किये थे मुरस्थाने मुरसर्ववश्णवेरस्थाने विनेया परादे तुरवख्ति दिले दाने हरिदासा प्रतिवार दिले न जखाने जया जया महाद्वानी उठिलात खाने तो महाबर उन से बोल रहे हैं कि तुमारा मेरे प्रति अथवार मेरे वैश्णों के प्रति कोई भी अपराद नहीं इसलिए तुमारे हरिदय में इस प्रकार की भक्ती है और हरिदास के प्रति जब भगवान इस प्रकार से वर दिया जो सब लोग जय हो जय हो इस प्रकार से कहने लगे फिर यहाँ पर और विंदावन दाश्टाकूर दो तीन पैयार में और कुछ टिपनी करते हैं एतार प्रमान जवन हरिदात ब्रम्भादे दुर्लवदे देखिला प्रकाश बोलते हैं कि जाती ये विंदावन दाश्टाकूर बोलना है कि कोई जाती सहीन है कुछ क्रियाकांड नहीं करता है कर्मकांड धन नहीं है लेकिन ये सब प्रेम प्राप्ति करने के साधन नहीं है प्रेम धन आति भीन ना पाए कृष्णे यदि किसी को Krishna की प्राप्ति करना है तो उसके हदर में भक्ति होनी चाहिए èitaran pramana javan haridas इसका pramana javan haridas जिनको ऐसा सुख प्राप्त हुआ ऐसा सौभाग प्राप्त हुआ जो ब्रम्भादी को भी दुरलब है जेपा पिष्था वश्णा वेरा जाती बुद्धी कारे जन्मा जन्मा अधाम योनी ते डुविमारे हरी दासस्तुति वरसुने जेई जाना अवश्या मिलिवे तारे कृष्णा प्रेमधाना तो अवश्या मिलिवे जाती बुद्धी करता है कि आम जो वैश्णा है ये शूद्र है ये जो है ये ऐसे हिन जाती का है तो अवश्य ही जन्म जन्म तक कई जन्मों तक अधम योनियों में पड़ेगा तो और बोल रहे हैं कि जो हरिदास को ये इस्तुती सुनता है जो उन्होंने चैतन महापरू के प्रति की और हरिदास को जो वर्दिया भगवान ने उसको सुनता है उसको अवश्य ही कृष्ण प्रेमधन की प्राप्ति होती है इसके बाद चैतन महापरू ने सन्यास ग्रहण किया कुछ समय के बाद महापरू के सन्यास ग्रहण करने का प्रयोजन ये था कि वो कुछ ऐसे तबकों में पहुचना चाहते थे जहांपर सामान रूप से ग्रहण विक्ति नहीं पहुच सकता है तो प्रचार करने के लिए ही हरिणाम के प्रचार करने के लिए भक्ती के प्रचार करने के लिए रागमार की भक्ती का उन्होंने सन्यास धर्म को ग्रहन किया, सन्यास आश्रम को और सन्यास आश्रम को ग्रहन करके अपनी मा के निवेदन से विन्हे ने जगनात पुरी को अप तो सारे के सारे भक्त बंगाल देश के, छान्तिपूर के, गौर देश के जितने भी भक्त थे, वे उनसे मिलने के लिए और रथ्यात्रा में भाग लेने के लिए पूरी आए, बंगाल से पूरी आए, प्रती वर्ष भक्त लोग आते थे, तो इस वर्ष विशेश था, क्योंक से पुरी चैतने महापुरू का दर्शन करने के लिए और रध्यात्रा का दर्शन करने के लिए तो जब आ रहे थे बाहर ही थे वो जगरनादपुरी के बाहर ही थे अभी प्रवेश नहीं किये तो उसी समय चैतने महापुरू को पता चला और उन्होंने सुरूप दामदर गो जो कि जगनातपुरी में प्रवेश द्वार कहा जाता है, एक पुल टाइप से है, तो वहाँ पर पहुँचे और वो सारे भक्तों से भेट किये उस जगा पे, अधर नाला पे, और वहाँ पर उन्होंने सारे भक्तों को प्रडाम किया, और जगनात का माला, चंदन और जो भी निवासतन गंभीरा है, अभी भी जो लोग जाये जगनातपुरी में उसका दर्शन कर सकते हैं, वहाँ पर चैतने महापुरू का खणव रखा है, जल पात्र भी अभी रखा हुआ है, तो उस स्थान पे सारे के सारे भक्त गए, और चैतने महापुरू बड़े प्रेम से उन्होंने अचानक से पूछा, अरे हरिदास कहा है, तो तुरन सारे भक्तों ने उधर ऐसे अंगली करके सड़क के और इशारा किया, और चैतने महापुरू की अधर दृष्टी गई सड़क के और और उन्होंने देखा कि हरिदास ठाकुर भूमी में लेटकर प्रणाम कर तो जैसे उन्होंने हरिदास ठाकुर को उस सवस्था में देखा, उन्होंने बोला, रिसको बुलाओ, बुलाओ, इधर बुलाओ, बहुत दूर में प्रणाम कर रहे थे, तो चैतने महापुरू ने बोला कि बुलाओ, बुलाओ, हरिदास ठाकुर को इधर बुलाओ, तो जाओंगा गंभीरा में और हो सकता है कि जगनात के पंड़ा इत्यादी पुजारी इत्यादी इत्यादी अधर से जा रहे हो गलती से मेरा इंसे पर्ष हो जाता है तब तो मैं अपने प्राणू को भी नहीं धारन कर पाऊंगा। इसलिए मैं अधर नहीं जाओंगा। आप कर कि अधरी मुझे कुछ स्थान दे दीजे मैं यहीं पर रहूँगा। ऐसे करके वे बोले। चैतने महापरू को जब यह पता चला को भक्त लोग वापस आके चैतने महापरू के बताए तो चैतने महापरू को बड़ी प्रसंता हुए उनकी विनम्रता को देख करके। फिर चैतने महापरू बोले ठीक है उनके भाव को भंग नहीं करना चाहिए और वे और भक्तों की विष्था करने लगे। रहने की विष्था करने लगे। भोजन की विष्था करने लगे। चैतने महापरू स्वयम इसकी जिम्मदारी लिए। जितने भक्त बंगाल से आये थे सब के भोजन के आवास की विस्ता किये और जो कुछ भी उनको चाहिए था वो सब की विस्ता किये सब की विस्ता करके फिर वे गए हरदाश ठाकुर से मिलने के लिए हरदाश ठाकुर से मिलने के लिए गए तो समय हरदाश ठाकुर जोर जोर से नाम जब कर रहे थे जैसे हरदाश ठाकुर ने देखा कि प्रभू समीप आये हैं तो तुरंत उन्होंने भूमी पर लोटकर उनको दंडवत प्रणाम किया महापरू ने बड़े प्रेम से उनको उठाया और उनका आलिंगन किया जब जैसी महापरू ने उनका में सर्वष्रेष्ट हैं और मैं कहां यवनकुल में नीजाती में उत्पन हुआ हूँ मुझे कोई देख लेता है तो उसको पाप लग जाता है आप कृपा गरके इस परकार मेरे इसपर्ष मत किया खीजिए जब जब आन महापरू बोले अरे मैं तुमारा इस पर्ष तो अपनी पवितरता के लिए कर रहा हूँ मैं अपने को पवितर करने के लिए तुमारा इस पर्ष कर रहा हूँ तुमसे जैसा तुमारे जैसा श्रेष्ट वेक्ती कौन हो सकता है जो हर समय हरिनाम गा रहा है हर समय हरिनाम गाने का प्रभाव ये है कि तुमने के सारे के सारे तीर्थ तीर्थों में जाकर स्नान कर लिया है तुमने सारे के सारे वेदों का पाठ कर लिया है जितने भी यग्य हैं सब तुमने कर लिया है जितने भी होम हैं सब तुमने कर लिया है इसलिए तुम्हारे जैसा पवित्र वेक्ति कौन हो सकता है और मैं अपने आपको पवित्र करने के लिए तुम्हारा आलिंगन कर रहा हूँ तो इस प्रकार चैतन महापरू उनको उत्तर दिये फिर देख रहे हैं चैतन महापरू की हर्दाश ठाकूर अत्यंत विनम्र है इतने विनम्र है कि वे स्वयम जगनात मंदिर में जाने का प्रयास तक नहीं करेंगे कई लोग होते हैं जैसे नहीं जाने को मिलता है तो किसी प्रकार से कुछ बेश वगयरा बदल के जाने का प्रयास करते हैं लेकिन उधर रोक लिया जाता है लेकिन हर्दाश ठाकूर इतना विनम्र थे कि वे स्वयम कभी भी जगनात मंदिर में जाने का प्रयास तक नहीं करते थे उस समय चैतन महापरू का इतना प्रभाव था कि लोगों को अगर पता चलता कि चैतन महापरू के निज पारशत हैं, खास व्यक्ति हैं, तो शायद उनको कोई रोकता नहीं जाने के लिए मंदिर के भीतर, लेकिन फिर भी वे स्वयम इतने विनम्र थे कि वे कभी भी जगनात मंदिर के अंदर प्रवेश करने का प्रयास नहीं किये, अरे जगनात मंदिर में प्रवेश करने का प्रयास तो दूर की बात है, वो जगनात मंदिर के निकट भी नहीं जाते थे, जब चैतन महापरू ने इस प्रकार उनकी विनम्रता देखी, तो बहुत प्रसन हुए, और वो जगा ऐसी थी कि उस जगा से Bhagawan Jagannath का जो मंदिर है उसका चक्र उपर का वो पष्ट रूप से दीखता था. तो जो उपर चक्र होता है मंदिर के उपर उसको देखने का वही फल होता है जो अगर भागवान के श्री विग्रह को देखने का फल होता है. अगर आप लोग ने कभी देखा हो तो विग्रह की स्थापना करने से पूर्व पहले चक्र की स्थापना होती है जैसे अभी मायापूर में जो मंदिर बन रहा है वहाँ पहले चक्र की स्थापना होई नरसीन देव के और फिर उसके बार नर्सिन देव की स्थापना होई, तो जब चक्र की स्थापना होती है, तो अपने आप में बहुत बड़ा उत्सव होता है, तो चक्र का भी उतना ही महत्व है, जितना अंदर भगवान जगनात का महत्व है, तो जो लोग अंदर नहीं दर्शन कर पाते हैं, जिनको अंदर जा तो प्रसाद महापुरु स्वयम उनके लिए प्रते दिन लाते थे। महापुरु प्रते दिन जाते थे, जगनात का दर्शन करते थे सुबह। और महापुर बड़ी देर तक निर्ट करते थे, किर्टन करते थे भक्तों के साथ। और वहां फिर उपल भोग का दर्शन करते थे. जगनादपुरी में एक भोग होता है उपल भोग. गरुण स्थम के पास में एक उपल एक पत्थर है. उपल मतलब पत्थर. उसके उपर भोग रखे भगवान को अरपित किया जाता है. उसको उपल भोग कहते हैं. तो चयतन महाप्रुव उस उपल भोग का दर्शन करते थे और मंदिर से महाप्रशाद लेके उधर से बाहर निकलते थे. और सीधा जाते थे कहां? हड़ाश ठाकूर के पास जाते थे. और वहाँ पर उनको महाप्रशाद देते थे और बहुत लंबे समय तक उनके साथ किर्तन करते थे, उनके साथ कृष्ण कथा करते थे, इसमें चैतन महापुरू को अत्यंत आनंद का अनुभा होता था, हिदाश ठाकुर के साथ समय बिताने में, तो यद्यपी, इसके तातपर में परवपाज ये लिखते हैं, यद्यपी वो जगनात मंदिर के अंदर प्रिवेश्च करने की अनुमति नहीं थी, परन्तु जगनात स्वयम चैतन महापुरू के रूप में उनके दर्शन के लिए आ रहे हैं, देखिए, दो चीजे हैं, हम भगवान को देखने के लिए जा रहे हैं, और दूसरा क्या है, भगवान ह भगवान हमको देखने के लिए आ रहे हैं, तो कौन से जादा स्रेष्ट हुआ, भगवान हमको देखने के लिए आ रहे हैं, दो भक्त इसकी इच्छा नहीं करता है, लेकिन स्रेष्टता के मालने में तो यह जादा स्रेष्ट है, कि हम भगवान के पास जा रहे हैं उनका द तो चेतने महापुरु स्वयम आ रहे हैं, इसका कारण है विनम्रता, हरदाश ठागुर ऐसे विनम्रते कि और सब लोग तो जाते थे जगनात का दर्शन करने के लिए, लेकिन जगनात स्वयम आ रहे हैं, यहां पर हरदाश ठागुर को दर्शन देने के लिए, इसका कारण है विनम्रता, भगवान को जो दैन्यता है, विनम्रता है, यत्यंत पसंद है, यह दैन्यता, यह विनम्रता यही भक्ती का इंजन है, यह अगर नहीं रहेगा तो भक्ती की गाड़ी आगे बढ़ी नहीं सकती है, नारत भक्ती सूत्र में एक सूत्र है, अभिमान द्वेशित्व हैं भगवान गीता में बोलते हैं मैं सबी जीवों के प्रती सम हूँ ना तो कोई मेरा द्वेश है द्वेश करने लायक है और ना तो प्रिय है लेकिन यहाँ पर भगवान के लिए बोला जा रहा है कि अभिमान द्वेशित वाद भगवान जहां कहीं भी अभिमान देखते हैं वहाँ दुएश करने लगते हैं दुएश का मतलब होता है नफरत करने लगते हैं उस अभिमान को नश्ट करने का प्रयास करते हैं और नश्ट कर ही डालते हैं अभिमान को तो कभी भक्त के अंदर किसी चीज को लेकर अभिमान हो जाता है तो भगवान इस चीज को सहन नहीं करते हैं उस अभिमान को नाश कर देते हैं एक कथा सुनाते हैं लक्त लोग की एक बार की बात है सत्यभामा देवी भगवान दौरका में रह रहे थे उनको अपनी सुन्दर्ता का अभिमान हो गया कि मेरे जैसे सुन्दरी तो इस त्रिभुवन में कोई नहीं है मैं भगवान की अत्यनत प्रिया हूँ और एक दिन आई भगवान के पास बोनने लगी कि मेरे जैसे सुन्दरी कौन हो सकती इस त्रिभुवन में भगवान भी बोले हाँ हाँ सही बोल रही हो एकदम सही बात है फिर जब गरुण जी पास में बैठे हुए थे उनके मन में भी अभिमान हो गया पि मेरे से ज़्यादा तेज चलने वाला भला इस जगत में कौन हो सकता है मैं स्वयम यगेश भगवान स्री कृष्ण को डो करके चलता हूँ मेरी दृत गामी जो गती है वो तो मन की गती से भी तीव रहे मैं सबसे तेज चलता हूँ भगवान ने ये भी देखा फिर चक्र था उसके मन में भी मान हुआ कि भगवान के अस्त्रों में मैं सरुष्रेष्ट हूँ मेरे से ज़्यादा अधिक ताकत किसके पास है मैं सामने आ जाता हूँ सुदर्शन चक्र तो बड़े बड़ों की मिट्टी पलिद हो जाती है किसी की कुछ भी हिम्मत नहीं होती है तो भगवान ने उसका भी अन्वो किया भगवान बोले ठीक है बहुत दिनों से मेरी हनुमान से भेट नहीं हुई है मेरी इच्छा हो रही है कि मैं हनुमान से भेट करूँ लेकिन हनुमान तो राम भगते हैं वे और किसी के बुलाने पर आएंगे हैं नहीं, तो जाओ गरुण, तुमें काम करो, जाओ, वहां पर किम पुरुष वर्स में जाओ, वहां पर हनुमान रह रहा है, और उसको बोलो कि राम ने तुमको याद किया है, राम ने तुमको बुलाया है, क्योंकि और किसी के बुला को बोला कि देखो प्रिया, अभी मैं राम का रूप लेने वाला हूँ, तो तुम भी सीता का रूप ले लो, क्योंकि राम और सीता की जोड़ी रहती है, जब मैं कृष्णु तो तुम ठीक है सत्यभामा के रूप में हूँ, लेकिन जब मैं राम बन जाओंगा तो तुम सीता बन जब तो मैं राम का रूप लेता हूँ, और तुम सीता रूप लेलो, मैं ठीक है, ऐसा ही होगा, और चक्र को अधेश दिया कि देखो, मैं राम का रूप लेने वाला हूँ, कोई इसमें विख्ण नहीं पढ़ना चाहिए, कोई द्वार्का का परिकर यहां पर नहीं आन में और उसमें हनुमान जी अपनी पूजा कर रहते हैं प्रतिरिन भगवान राम की पूजा करते हैं पाँचवे स्कंद में वो विस्तार से आता है किस प्रकार से पूजा करते हैं और क्या-क्या मंत्र जब करते हैं तो उसमें राम कि पूजा कर रहे थे श्री विग्रह की हनुमान जी और हनुमान जी को जाके एक ख़बर दिया, गरुण जी ने कि भगवान रागविन सरकार ने आपको याद किया है. तो हनुमान जी बोले अच्छा सरकार ने मुझे को याद किया है, बस मैं ये जो मेरी पूजा चले इसको बस मैं पूरा करके खट से आता हूँ, आप चलिए, तो गरुण जी बोले कि नहीं नहीं, आपको चलने में देर लगेगी, मेरी जैसे तीवरगती भला किसकी है, मैं आपको अपनी पीठ पर बिठा के लिए चलूँगा, आप चलिए, तो हनुमान जी नही आपको पूरा के जट से आता हूँ, तुम चलो, तो गरुण जी बोले कि नहीं आपको लेके जाओंगा, परुण की आग्या है, तो हनुमान जी को बड़ा क्रोधाया, उन्हों ने ने गरुण को पकड़ा और उठा कर फेग दिया दूर, अब जब फेग दिया तो गरुण की जानकारी उनको देता हूँ, तो वो चले उधर से, इतनी देर में हनुमान जी ने अपनी पूजा समात्त की और उनको कितना समय लगता है, तो जै श्री राम बोलके कूदे और खट से दौरका में आके आगे, गरुण से पहले ही आगे, तब तक दरवाजे पर आते हैं, तो देखते हैं, यह चक्र खड़ा हुआ है, बड़ा उतपात कर रहा है, अंदर ही नहीं जाने दे रहा है, जिधर से वो जाने का प्रयास करते हैं, उधर आके ओ सामने आके खड़ा हो जाता है, तो बहुत गुसा आई हनुमान जी को और उनने चक्र को पकड़ लिया और अ जैसे प्रणाम किया और उठे तुरंत उनके दृष्टी में बगल में जो सत्यभामा जी सीता जी बनी हुई थी उनके ऊपर गई, और वो बोलते हैं, प्रभू, यह किस चुड़ को आपने बगल में बिठा लिया, कहां जगज जनी, मेरी मैया सीता इतनी सुंदर और यह कि पर चक्र खड़ा हुआ था, मुझे बहुत कठिनाई हुए लेकि यह देखिए मैं अपने बगल में दवा करके लाया हूँ उसको, तो इज़र चक्र का मुझ भी नीचा हो गया, उदर दौड़ते दौड़ते गरूर जी उड़ते आये, और वहां पर देख रहे हैं हनुमा पहले से खड़े हैं, तो उनका भी अभिमान ठंड़ा हो गया, तो इस प्रगार कहीं भी अगर थोड़ा सा भी अभिमान भगवान देखते हैं, तो इससे द्वेश करते हैं, उसको नष्ट कर देते हैं, भगवान अभिमान को कदाब भी नहीं स्विकार करते हैं, लेकिन ज नम रहें, जगरनाथ मंदिर के निकट भी नहीं जा रहे हैं, लेकिन स्वयम जगरनाथ निकल कर आ रहे हैं उनको दर्शन करने के लिए, उनको दर्शन देने के लिए, और ना सिर्थ दर्शन देते हैं, उनको महाप्रसाद देते हैं, प्रति दिन उनके साथ काफी लंबे समय तक कृष्ण कथा होती है, ऐसा प्रतिदिन की दिंचरिया थी महाप्रभू की, फिर एक बार की बात है, कि चैतन महाप्रभू उपल भोग का दर्शन करके इस पर हरदाश ठाकूर के पास आए, और इस बार चैतन महाप्रभू अलग-अलग प्रकार के प्रसाद लाते थे, जगनात का दातून प्रसाद लाए, जगनात को प्रते दिन नीम की दातून अर्पित की जाती है, उनके अपने दान्त साफ करने के लिए, तो उस दिन जगनात महाप्रभू नीम की दातून लेके आये, हरदाश ठाकूर के लिए, और वहां पर देख रहे हैं कि हरदाश ठा अगर धूप में बैठके नाम जब कर रहे हैं. अब जो लोग जगर नादपुरी में गए हैं, उन लोग पता होगा, वहां की धूप बहुत तेज होती है. एक दम जलाने वाली धूप होती है. जाडे के मौसम में भी खुब तेज धूप होती है. तो गर्मियों की धूप का तो कहना ही क्या. और खुब पसीना होता है, वहां पर अजीब समोसम होता है. हुमिडिटी बहुत होती है. तो चेतने माबरु ने देखा कि मेरा भग धूप में बैठके नाम जब कर रहा है. तो उनके हदय में करुणा आई. और उन्होंने जो दतून लाये थे, उसको निकाला और भूमे में गाड़ा. और गाड़ते ही उसी समय वो एक बहुत विशाल बकुल विक्ष के रूप में परिवर्तित हो गया. कोई समय नहीं लगा, कोई पानी नहीं डालना पड़ा, कोई खाद नहीं डालना पड़ा, कोई गुड़ाई नहीं करनी पड़ी. सबके देखते देखते उसी छण वो दतून एक बहुत विशाल बकुल विक्ष के रूप में परिवर्तित हो गया. और चैतने महापुरू ने हरदाश ठाकुर से कहा, तुम इसी के नीचे बैठा करो और अपने नाम जब किया करो. जो तीन लाख नाम तुवाना नियम है, उसको इसी के नीचे बैठ कर किया करो चाया में. आज भी आप लोग जाएंगे तो जगनाद पुरी में उस सिद्ध बकुल का दर्शन कर सकते हैं. वो महापुरुष जो प्रति दिन हरदाश ठाकुर के मुख से तीन लाख नाम श्रवन करते थे वरिक्ष के रूप में, बकुल वरिक्ष के रूप में, वे वहीं पर आज भी उपस्तित हैं. कोई भी जाएं तो वहाँ पर उसका दर्शन कर सकते हैं. पास में हरदाश ठाकुर के एक पर्ण कुटी भी है, महाँ पर ही. फिर जगरनाजपुरी में प्रति विर्ष रथयात्रा का महुत्सों मनाये जाता था, और चेतन महापुरु इसको बड़े धूमधाम से मनाते थे. सारे भक्त बंगाल से आते थे, उडिसा से आते थे, और बहुत विस्तार से इस लीला को, इस यात्रा को सभी भक्त मनाते थे. तो इसमें चेतन महापुरु चार किर्टन मंडली बनाते थे, अपने आप. और उसमें चारो में प्रतेक किर्टनमंदली में छे-छे किर्टनिया होते थे और दो-दोम्रदंग बजाने वाले होते थे और उसमें एक किर्टनमंदली में चैतन महापरु ने ανताश ठाकुर को मुखे-नर्तक के रूपमें निउक्ति किया ये नृत्षे करते थे और उसमें मुकुंद दत जो है, वो मुख़्ी किर्तनिया थे उस मंडली में कुल मिला के साथ मंडली होती थी चार चेतन महापरु स्वेम बनाते थे और तीन मंडली आती थी एक मंडली होती थी शान्तिपुर से एक कुलिया ग्राम से और एक खंड ग्राम से तो चार जो मंदली महापरू बनाते थे वो जगनात रत के सामने निर्ट करते थे और उसके सामने किर्टन करते थे एक-एक मंदली जो है जगनात रत के अगल बगल और एक मंदली रत के पीछे तो इस प्रकार से हरदाश ठाकूर एक मंडली में मुख्य नर्तक के रूप में महाप्रीव के द्वारा न्यूक्त किया जाते थे उसमें मुकुंददत वो मुख्य किर्टनिया थे इस प्रकार बहुत बड़े कई सारे उस्व होते थे और जो कुछ भी भक्त आते थे सबी हरदाश ठाकूर से मिलते थे गौडदेश से उसमें मुख्य रूप से रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी वे लोग जब भी जगनातपूरी आए एक ही एक बार आए लेकिन जब भी आए तो वो हरदाश ठाकूर के पात ही रूप ते थे और कहीं नहीं जाते थे हाचार लोग बताते हैं कि हरदाश ठाकूर के पात इसलिए रु़खते थे क्रुकि वे अपने आपको अत्िनतनीच समझते ते वो समझते थे कि हम जो है मलेट्छों की सेवा किये, वे दाबिर खास और साकर मलिक थे, मुसलमानों के राज में, बहुत बड़े पोष्ट पे थे, प्रधान मंत्री और वित मंत्री थे दोनों लोग, सनातन गोस्वामी और रूप गोस्वामी, तो उनका ये मानना था, क्योंकि हमने मुसलमानों की नोकरी की है, इसलिए हम भी अधम हो गया, यद्देपी अत्यंत श्रेष्ट, सारस्वत, ब्रामः, कुल से थे, लेकिन फिर भी अपने आपको हीन मानते थे, और ये मानते थे कि हम हरदाश ठाकूर के साथ ही रुकेंगे, इस पेकार से, तो रूप गोस्वामी आते थे, सनातन गोस्वामी आते थे, तो उनके साथ ही, उनी की कुटिया में ही रुकते थे, हरदाश ठाकूर की कुटिया में बहुत-बहुत परकार की लिलाएं हुई, रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी की, एक बार की बात है कि रूप गोस्वामी जब आ रहे थे जग नातपुरी तो वो एक नाटक की रचना कर रहे थे एक नाटक क्रिश्न लीला के उपर नाटक लिखना चाह रहे थे और उसकी रचना कर रहे थे तब ही एक जगा पर आये जिसका नाम है सत्यभामापुर, वहां पर उनको सपने में स्त्यभामा देवी प्रकट हुई, और सत्यभामा देवी उनको आज्या दी, कि मेरी लीला को विरंदावन लीला से अलग लिखो. पहले वो एक ही नाटक लिख रहे थे, लेकिन सत्यभामा देवी ने उनको आगया दिया कि मेरी लिला को, मतलब द्वारका की लिला को विरंदावन की लिला से अलग लिखो ठीक है तो ऐसा विचारी कर रहे थे कि हाँ सत्यभामा देवी की आगया हुई है तब वो पुरी में पहुंचे पुरी में उन्होंने महापुरू से भेट की बहुत प्रेम का आदान प्रदान हुआ और वो रहने लगे हरदाश ठाकूर के पास तो एक दिन की बात है चैतने महापुरू रोज आते ही थे हरदाश ठाकूर की कुटिया पे तो एक दिन की बात है वे आए हरदाश ठाकूर और रूप गोसामी वहाँ पे थे, जैसे उन्हों ने महापुरू का दर्शन किया, तुरंत उन्हों ने भूमी पर गिर किये उनको प्रडाम किया, और जब रूप गोसामी उठे, तो महापुरू उनसे बोलते हैं, कृष्ण को विरंदावन से बाहर मत ले कर जाओ, तो इससे उनको पक्का हो गया, कि हाँ, आप मुझे कृष्ण लीला, जो मैं लिख रहा हूं नाटक, इसको दो भाग में लिखना है, कृष्ण को, कृष्ण की जो विरंदावन लीला है, वो एक जगा लिखना है, और कृष्ण की जो द्वार का लीला है, वो दूसरी जगा लिखना है, इसी से उन्होंने दो नाटकों की रचना की, ललित मादव और विदक दमादव, फिर एक दिन की बात है, रथ्यातरा का समय था, रूप गो स्वामी जो है, उस समय थे वहां पे, सारे भक्त भी थे, और उस समय चैतन्य महाप्रभू, एक लौकिक कावे का श्रोक है, वो गाने लगे, एक ग्रंत है, कावे प्रकाश, उसमें एक उत्तम कावे के रूप में, एक श्रोक उध्रित किया गया है, कि हाँ उत्तम कावे का ये उदारन है, तो एक लौकिक चीज है, जैसे आज कल के समय में कोई मंदिर में आए, और फिल्मी गाना गाने लगे, उस प्रकार से लोगों को लग रादा कि ये चैतन्य महाप्रू, ये कौन सा गीत गा रहा है, वो एक लौकिक कावे का गीत है, ये लोकिक कावे का ये उदारन है, वो चैतन्य महाप्रू इसको जगनात रत्यात्रा के समय जोड जोड से गा रहे हैं, तो इसका आर्थ ये है कि वही हमारा प्रियतम जिसने कुमारा वस्था में, कुशोरा वस्था में मेरा चित चुराया था, वो मेरे समक्ष है, वही कदम विरिक्ष से आने वाली हवा यहां पर उपस्थित है, वही मालती पुष्पो की सुगंद यहां चारों तरफ फैल रही है, और वही मैं उसकी प्रिया यहां पर उपस्थित हूँ, लेकिन मेरा मन तो रेवा नदी के किनारे, वेतसी पेड़ के नीचे मेरा मन वहां जाने को कर रहा है, अब इसको लोगों ने सुना तो लोग समझ नहीं पा रहे थे, कि चतन महापरु यह क्या स्लोक बोल रहे हैं, खेल किसी की हिमत नहीं हुई कुछ बोलने की, लेकिन केवल दो लोग वहां पे समझ पाए, एक स्वरूप दामदर गोस्वामी और एक रूप गोस्वामी, तो रूप गोस्वामी वापस जब हरिदास ठाकूर की कुटिया में आये, तो वो तो समझ गये थे महापरु का भाव क्या है, महापरु ने उन्हें प्रयाग में कई दिनों तक सिक्षा दी, और महापरु के रहदे को पूरा-पूरा समझ चुके थे, श्री चैतन्य मनोभिष्टम, बोलते हैं न, चैतन्य महापरु का जो भी मनोभिष्ट है, उसको समझने वाले हैं रूप गोस्वामी, तो रूप गोस्वामी आये हर्दाष्ठाकुर की कुटिया वे, और उन्होंने ताल पत्र पर एक दूसरा श्लोग लिखा, जो की महापरु का क्या भाव था, उसको समझा रहा थै, तो वो श्लोग था, प्रिया-सोयम-कृष्णा, सहचरी कुरुक्षेत्र मिलिता, तधा हम साराधा, तदिदम भयो संगम सुकं, तधा प्यंतर खेलन मदुर मुरली पंचम जुशे, मनों में कालिंदी, पुलिन विपिनाया स्प्रिहयती, तो श्लोग में, चैतन्य महापुरु का भाव रूप को स्वामी प्रिकट कर रहे हैं, चैतन्य महापुरु राधारानी के भाव में, राधारानी एक बार कुरुक्षेत्र में सूरे ग्रहन पढ़ा था, सूरे ग्रहन पढ़ा था, तो जितने भी सब द्वारकावासी हैं, ब्रजवासी हैं वो सब सूरी ग्रहन को मनाने के लिए कुरुक्षेत्र में पहुंचे थे तो राधारानी उस समय कुरुक्षेत्र में कृष्ण का दर्शन कर रही है भागवत में ऐसा बाता है और इस समय हमारे वीच का जो प्रेम है वह भी वैसा है, लेकिन मेरे ही तो इच्छा हो रही है कि मैं कालिंदी नदी के किनारे, मतलब यमुना जी के किनारे, कदम विक्षों की इचाया में जो मुरली बजाते हुए स्री कृष्ण का दर्शन करूँ, मतलब राधारानी प्रस्तित किया, जटने महापरू आए वहां प्रदिन आते ही थे, आए उम समय रूप गोस्वामी समुदर में स्नान करने के लिए गय थे, अब जटने महापरू आए तो हरदाश ठाकुर वहां पे थे उन्होंने महापरू को प्रणाम किया और महापरू ने देखा ये और उसी समय रूप गोस्वामी भी आ गए और रूप गोस्वामी को देखकर उन्होंने हलकी से उनकी गाल के पर चपत लगाई और बोले स्वरूप दामदर गोस्वामी से कि स्वरूप ये रूप मेरा हरदय कैसे जान गया तो स्वरूप दामदर गोस्वामी बोलते हैं कि आप नहीं इसके उपर कृपा का संचार किया है। इसी से यह आपके हरदय की बात को समझ गया है। तो यह घटना भी उनकी ही कुटिया की ही है। पर एक बार की बात है। चैतन महाप्रु आये, उस समय रूप गोस्वामी और हरदास्थाकुर वही पे थे। और रूप गोस्वामी अपना जो नाटक, जो दो नाटक वो लिख रहे थे, उसको ही लिख रहे थे। और उसमें से एक कुछ लोक उन्होंने अभी जश्ट रचना किया था। तो जो रूप गोस्वामी का जो कवित्व है, वो भी अत्यंत श्रेष्ट है। लौकिक द्रिष्टी से भी अत्यंत श्रेष्ट है। खाली भग्ति के द्रिष्टी से तो अत्यंत श्रेष्ट है ही, लेकिन लौकिक द्रिष्टी से भी जब कवियों की बात आती है, तो रूप गोस्वामी, जीव गोस्वामी इन लोग का दर्जा बहुत उपर आता है। कवी कर्णपूर ये सब बहुत श्रेष्ट कोटी के कवी रहे हैं। तो रूप गोस्वामी का कवित वात्यंत श्रेष्ट था। उसमें कविता की एक श्रेष्ट की रचना उन्होंने की थी। चैतन महापरूद से छिन लिये कि दिखाओ तुम क्या लिख रह हो। और वो श्रेष्ट ऐसा था जिसको सुनकर हरिदाष्ठाकुर नाचने लगे। श्रेष्ट कुछ ऐसा था। श्रेष्ट भिर अम्रित है क्रिष्ट थी वर्णद्वई। उसमें रूपको सौमीं बोल रहा है कि पता नहीं कितने अम्रित के सागनों को मत कर ये दो अक्षर निकाले गए हैं। प्रिष्ट औरना। भाई क्या बात है इस शब्द में क्रिष्ट नाम में तो बोलते हैं। तुन्डे तांडव नीरतिम वितनुते तुन्डवली लबद्दे। जब ये मेरे मुह में मेरे जबान के उपर ये तांडव ये नृति करता है क्रिष्ट नाम तो मेरी ऐसी इच्छा होने लगती है कि मेरे हजार हजार मुख हो जाएं। जिसे मैं प्रतेग मुख से क्रिष्ट नाम लो। फिर जब ये कृष्ण नाम मेरे कानों के छिद्र में प्रवेश करता है तो मुझे पागल बना देता है और मेरी ऐसी इच्छा होती है कि मेरे करोण करोण कान हो जाएं और जब ये क्रिष्ट ननाम मेरे कानों के रास्तों से मेरे हदय में प्रवेश करता है हदय के आंगन में नाशता है तो मेरी सारी इंद्रियों को सिथिल कर देता है तो पता नहीं कितने अमरित के सागरों को मत कर ये दो क्रिष्ट ननाम के अमरित निकाला गया है तो इस प्रकार का श्लोक जैसी हरिदाश ठाकुर ने सुना तुरंद वे उचल उचल करने लगे और बोलने लगे कि अरे मैंने हरिनाम की महिमा इतनी सुनी है शास्त्रों में इतना वढ़नन किया गया है कई सादूों के मुख से भी सुना है लेकिन हरिनाम की इस प्रकार के वढ़नन तो मैंने कहीं भी नहीं सुनी है इस प्रकार से वह पूरने लगे उसी प्रकार जब सनातन गो स्वामी पुरी आते थे तो वो भी हरिदाश ठाकुर के साथ ही रहते थे दोनों अलग-अलग समय पे आये पहले रूप गो स्वामी आये उसके बाद सनातन गो स्वामी आये तो सनातन गो स्वामी जब आये पुरी तो रास्ते में आते समय घटना घट गई उनके साथ रास्ते में जब आ रहे थे तो जंगल के रास्ते से आ रहे थे और उसको पीने से उनको पूरे शरीर में खुजली होने लगी और जब वो खुजली करते तो वहां पर घाव हो जाता और कुछ दिनों में वहां से मवाद पस इत्यादी असर निकलने लगा तो इस प्रकार जब उनको हो गया वो आये पुरी और वो हरदाश ठाकुर के साथ र रहने लगे और अज़दा निए के लिए जब भी माप्रूँ आते तो सनातन को स्वामी को जबरदस्ती माप्रभू आलंगिन कर लेते हैं सनातन को स्वामी बोलते प्रभू मैं अतियंथ तुछ हूँ निज हूँ और इस समय मेरे को रोग हो के रखा हुआ है जब भी आप म इसे कि एरे मेरे से दूर रहा कि जिगे。 शहाएं महापरु बोलतने हैं कि कियुं यु भोल रहु हो । ऐ्पनी पवित्रता के लिए तुमारा आलिंगन करता हु conspiracy तुमारी देह कोई साधारण नहीं है यह दिव्य है नहीं है मैं इसलिए तुमको आलिंगन करता हूँ कि मैं पवित्र हो जाओं ऐसे रोज की घटना होती थी सवनातन को सामी को बड़ा बुरा लगता था उनको लगता था कि अधाम देह किस काम की ये प्रभू को केवल कष्ट ही दे रही है प्रभू लगता है संकोज में कुछ बोल नहीं पाते हैं और सिष्टा चार के वज़े से मिरा लिंगन कर लेते हैं और ये सब पस उनके सरीर पे लग जाती है इससे अच्छा है कि मैं इस अधम सरीर को नष्ट कर डालू तो उन्होंने निर्ने किया कि आगामी जो रथ्यात्रा आ रही है मैं रथ्यात्रा के सामने कूद करके अपने प्राणू को खतम कर दूँगा अब महाप्रभू तो सरवग्य हैं सब कुछ जानने वाले हैं सनातन गोस्वामी की इस मंशा को भी जान गए और महाप्रभू एक दिन आये और सनातन गोस्वामी से बोल रहे हैं कि सनातन यदि इस देह का त्याग करने से कृष्ण की प्राप्ति हो जाए तो मैं इस देह का करोणों बार त्याग कर दूँ लेकिन खाली देह का त्याग करने से कृष्ण की प्राप्ति तो होगी नहीं, और दूसरा, तुमको क्या लगता है, यह जो तुम्हारी देह है, अब यह तुम्हारी संपत्ति है, नहीं, तुम्हे जिस दिन मुझको आत्म समर्पड किया, मेरी सिश्वत्व ग्रहन किया, उस यह तुम्हारा दिव्य शरीर है, यह मेरी संपत्ति हो गई है, अब यह इस शरीर पे तुम्हारा बिल्कुल भी अधिकार नहीं है, तुम इसको कैसे नष्ट कर सकते हो, अगर मान लीजे, कोई वेक्ति किसी को कुछ दे दे, तो जो चीज दे दी है, अब उसके उपर उसका गंधिकार नहीं रह सकते, उसको वे नष्ट नहीं कर सकता, उसको वे अपने काम के लिए प्रयोग नहीं कर सकता, हम लोग को भी दीख़्ा मिली है, तो जब भी जिस दिन हमने दीख़्ा ग schwarta की है, मतलब हमारा जितना इस शरीर है, मन है, यह सब भगवान का हो गया, अब यह केवल और केवल उपियोग भगवान की सिवा में होना चाहिए. तो महापरव बोल रहे हैं, तुम यह मत समझो कि यह शरीर तुमारा है, यह शरीर तु मेरी संपत्ती है, इस शरीर के द्वारा मुझे बहुत-बहुत काम करवाने हैं. मैं अपनी मा की आग्या से मत्हुरा विरंदावन नहीं जा सकता. मेरी माँ बोला कि पुरी में रहो तो मुझे यहीं पे रहना पड़ेगा. लेकिन मत्हुरा विरंदावन में जो भी मुझे काम करवाना है, वो सब मैं तुम्हारे इस दिव शरीर के द्वारा कराऊंगा. तो महाप्रोह सनातन गोस्वामी को क्या बोलें? तुमको क्या-गया करना है? भक्ति रट भक्त भक्ति कृष्ण प्रेम तत्वेरा निर्धारा वश्ण वेरा कृते आरा वश्ण वेरा अचारा कृष्णा भक्ति कृष्णा प्रेम एवा प्रवर्ताना नुक्त तेर्थ उद्धार आर वैराग्या स्रिक्षाना प्रेम एवा प्रॉ आर वे आर वे। निय प्रीय स्थानमोर मत्र्वंदा व्ना काहा एता धर्मक्त अही करिते प्रत्राणडा महापरव बोलना है कि मैं तुम्हारे द्वारा भक्त तत्व, भक्ती तत्व, कृष्ण प्रेम के तत्व का निधारण करूँगा मैं तुम्हारे द्वारा वैष्णों का क्या आचरण होना चाहिए, वैष्णों के द्वारा क्या किया जाना चाहिए, यह सबताय करूँगा, कृष्ण भक्ति क्या है, कृष्ण प्रेम और कृष्ण की पूर्वक सेवा में कैसे लोगों की प्रवृत्ति होनी चाहिए, यह मै लोगों को बतलाऊंगा, मैं लुप्त तीरतों का उद्धार करूँगा तुम्हारे द्वारा और वैरागी की सिक्षा दूँगा, मतुरा ब्रिंदावन है, यह मेरा प्रियस्थान है, वहाँ पर मैं तुम्हारे द्वारा धर्म का प्रचारन करूँगा इसलिए तुम्हें इस प्रकार का, जो तुम्हारा विचार है, देह त्याग करकने का इसको एकदम छोड़तो अब होदे करते इस प्रकार, सनातन गो स्वामे भी चले गए और एक दिन की बात है, गोविंद भगवान जगनात का महा प्रसाद देने के लिए हरदाश ठाकुर की कुटिया में आये, बड़े उत्सार से आये, और लेकिन उनने देखा कि हरदाश ठाकुर वहाँ पर लेटे हुए हैं, और लेट करके धीमे धीमे ध्वनी में वे हरिनाम ले रहे हैं जब हरिदाश टाकुर की इस अवस्ता में उन्हों ने देखा तो गोविन ने बोला कि गोसाई उठिये भगवान जगनात का महाप्रसाद गरहन कीजिए जब हरिदाश टाकुर ने सुना तो लेटे-लेटे ही बहुत कठनाई से उनकी आवाज नहीं निकल पा रही थी वड़ कठनाई से बोने लगे कि आज मैं उपवास करूँगा उपवास इसलिए करूँगा क्योंकि आज मेरा नाम नहीं पूरा हो पाया है मैं जितनी संख्या में रोज नाम लेता था मेरा नाम आज पूरा नहीं हो पाया है इसलिए मैं आज उपवास करूँगा लेकिन भगवान जगनात का महाप्रसाद सामने आया है इसका भी अपमान नहीं करना चाहिए तो उन्होंने एक कण एक कण उस महाप्रसाद का ले लिया और अपने मूं में डाल लिया उसका सम्मान करने के लिए देखिए जो महाप्रसाद है यह भगवान का ही अवतार है प्रसाद का अर्थी होता है कृपा भगवान जानते हैं, इसलिए प्रसाद के रूप में अवतार लेते हैं, यह भगवान का ही अवतार होता है, महाप्रशाद भगवान से अभिन्य है, और महाप्रशाद का सेवन करते हैं भगत लोग, महाप्रशाद खाते नहीं है, हम लोग को ऐसे नहीं बोलना चाहिए कि आप चैतन चर्तामित पढ़ेंगे तो इसमें प्रसाद को बहुत उच्छा दर्जा दिया गया है कई जगह आता है कि भक्त लोग आते हैं श्रवन किर्तन करते हैं उसके बाद सबने बेट करके प्रसाद पाया तो प्रसाद का वहाँ बहुत लंबा चोड़ा वढणन करते हैं कई कई प्यारों में खाली प्रसाद का वढणन किया जाता है और भक्त लोग भी इसी भाव सिखाते हैं कि भगवान की कृपा है बगवान का जो प्रसाद है कई जगह आता है कि बडे प्रेम से भक्त लोग भगवान को प्रसाद पवा रहे हैं और भगवान चेतने महापरो भक्तों को प्रसाद पवा रहे हैं बहुत कई जगा यहां पर आता है तो जो प्रसाद है भगवान की कृपा है कि सबसे भगवान का अवतार ही है भक्तिषिदान सरस्वती ठाकुर के विशे में सुनते हैं कि जब भी उनको कोई जगरनात का महाप्रसाद देता था तो वो प्रसाद को प्रणाम करते थे उसको दंड़ोत प्रणाम करते थे और तब उसको ग्रहन करते थे तो इतनी महीमा है महाप्रसाद की तो हर्दास ठाकुर बोले कि यह महाप्रसाद आया है, इसका अपमान तो नहीं किया आजा सकता, तो उन्होंने एक कण लेकर अपने मुह में डाल लिया, उसका सम्मान करने के लिए, लेकिन पूरा प्रसाद नहीं ग्रहन किया, गोविन ने जाकि पूरी घटना चैतन करके सिधे उनकी कुटिया के और गया, और उन्होंने पूछा हर्दास ठाकुर से कि हर्दास सब कुछ ठीक तो है ना, आपने प्रसाद की ने ग्रहन किया, इसका क्या कारण है, आप स्वस्त तो है ना, तो हर्दास ठाकुर बोलते हैं कि नहीं प्रभू, मैं स्वस्त नहीं तो चतनमाम म्स पोछते हैं, हुआ क्या पूरविस्तार से बताई है, हदाश्ट अस्थाकूर बोलते हैं कि मेरा सरीव तो पूरा स्वस्त है, लेकिन मेरा मन और मेरी जो बुद्धी है वो अस्वस्त है, अब इसका क्या कारण है? तो बोलते हैं,olenें, तो इससे समझ जाना चाहिए, मन और बुद्धी अगर भगवान में नहीं लग रहा है, तो मतलब हम अस्वस्त हैं, वहान गीता में क्या बोलते हैं, मैयेव मन आदथ्ष्व, मै बुद्धिम निवेशया, निवेशिष्यसि मैयेव, अता उर्द्वम नसंशया, मैयेव मन आदथ्ष्व, मन को मुझ में लगाओ, मन को मुझ में रख दो, आदथ्ष्व मतलब रख दो, मै बुद्धिम निवेशया, अपने बुद्धी को मुझ में प्रवेश कराओ, मतलब मन के द्वारा भगवान का चिंतन होना चाहिए, भगवान की कधा का चिंतन होना चाहिए, लीला का चिंतन होना चाहिए, और बुद्धी के द्वारा जो हम भगवान को समझने का प्रयास करें, भागवत को समझने का प्रयास करें, निविशिश्यस्यासी मैं अगर इस तुम आचरन करोगे तो तुम मेरे पास आओगे इस परकार इसमें कोई भी संदेश नहीं है तो हर्दास्ट अकुर बोल रहे है कि मेरे मन और बुद्धी असवस्त है क्योंकि मैं नाम जप नहीं कर पा रहा हूँ तो चैतन्य महापरू के हदे में बहुत करुणा उत्पन हुआई और वो बोलने लगे कि हर्दास तुम इतने बुढ़े हो गए हो और फिर अब तुम कोई साधारन अवेक्ती नहीं हो तुमारा जो दे है यह सिद्ध हो चुका है तुमको आप साधन करने की कोई आवश्यक्त प्रते दिन जो तुम इतनी अधिक संख्या में नाम लेते थे इसको अब मत लिया करो अपनी नाम की संख्या को कुछ घटा दो ऐसा महापरू ने बोला उनसे हमसे बोला जाता है कि नहीं मिनिमम सिष्टीन राउंड का प्रयास करो एका दाशी वारे दिन थोड़ा जादा क अधियनत नीच हूँ इतने नीच कुल में मैंने जनम लिया और मेरे कर्म भी अत्यानत नीच है लेकिन फिर भी आपकी मेरे उपर बहुत कृपा है आपने कृपा करके मुझे अंगिकार किया कहा मैं रौरो नरक में जाके वहां पर कष्ट जहलने वाला था लेकिन आपकी अधिया है ऐसा हरदाश ठाकुन ने बोला लेकिन महाप्रभू मेरे हरदाश में बहुत दिनों से एक इच्छा है जो मैं बहुत दिन से आप से कह नहीं पा रहा था आज अवसर है मैं आवसर पाके इच्छा को आपके सामने व्यक्त करना चाहता हूँ इच्छा यह है कि मु इस चरीर का त्याग कर देना चाहता हूँ आप इश्वर हैं सर्व समर्थ हैं आप सब कुछ कर सकते हैं इसलिए अगर आपकी इच्छा हो तो कृपागर के मेरी इस इच्छा का इच्छा को अवस्य पूर्ण कीजिए चैतन महाप्रु यह सुने और भावुक हो गये वो बो नाम किर्तन करके आपके साथ कथा के चर्चा करके मेरा दिन बहुत अच्छे से कटता है और मुझे बहुत आनंद की प्राप्ती होती है आप अगर इस यहां से चले गए इस शरीर का त्याग कर दिया तो मैं तो सुक से वंचीत ही रह जाओंगा इसलिए आप कृपा करके इ इतना स्रेष्ट है कि वो मेरे सिर पर बैठने लायक है वही आपकी लिलाओं को संपादित करते हैं मैं तो एक तुछ जीव हूँ अगर कहीं जगत में कोई शीटी मर जाती है तो भला किसी को क्या फरक पढ़ने वाला है इसलिए मुझे नहीं लगता आपकी लिला में कुछ विखन पड़ेगा मैं दी चला जाओंगा मेरी बहुत इच्छा है कि मैं आपके समक्ष ही इस शरीर का त्याग कर देना चाहता हूं और जो त्याग भी करना चाहता हूं वह उसका भी प्रकार बताया है हरदाश ठाकुर ने किस प्रकार से उस शरीर का त्याग करना चाहते ह मड़ा सुन्दर यह दो पयार है इसको थोड़ा हम लोग गाएंगे देने देखिमो तो मर चांद वदाना जिवाया उच्यारिमों तो मार क्रिष्ण चैतन नाम एमात मोर इच्छा छाडिमों पराना तो बोल रहे है कि मैं अपने हिर्दयके उपर आपका चारण का मल रखना चाहता हूं और अपनी नैंसे अपनी आखों से आपके चंद्रमुख का दर्षन करना चाहता हूं और जिवा से उचारन करना चाहता हूं स्री कृष्ण चात agya Be voice, Shri Krishna Chaatanya और इस प्रकार मैं अपने प्राणों का त्याग करना चाहता हूं। कितनी सुंदर इच्छा है देखिए। कि हदय मैं तो हो चाती को उपर हो आपका चनन कमल और आखों से आपका दर्शन कर रहा हूं। और जीवा से आपका नाम बोल रहा हूं। हैं। के स्ब्रक्रण चैतनया हुआ। इस प्रकार मैं त्याग करना चाहता हूं। जब हदाश ठाकुर ने इस प्रकार से बोला तब भगवान शी चैतन ने महाप्रबू आगी कुछ और बोल नहीं पाया। उन्होंने हदाश ठाकुर का आलिंगन किया। और अपनी जो भी संध्या इत्यादी करने के लिए दुपहर के संध्या इत्यादी करने के लिए वहाँ से चल गए फिर अगले दिन चैतन महापुरू भगवान जगनात के मंदिर गए वहाँ उपल भोका दर्शन किया खुम्नत किरतन हुआ वहाँ पर और वहाँ पर सभी भक्तों को इकठा किया, Chytana Mahaprabhu ने, अपने सारे भक्तों को इकठा किया, सरूफ दामदर्गो सामी, रामानंदर आये, सारभौम बट्चारिया, सबको वहाँ पर इकठा किया, और सबको साथ में लेकर, वहाँ पर हरदास ठाकुर के जो घर था, कुटी थ अब वहाँ पर पहुचे तो हर्दास ठाकुर ने देखा महापरू आए हुए हैं, सारे भक्त आए हुए हैं, तो उन्हों ने पहले महापरू को प्रणाम किया और तब सारे भक्तों को प्रणाम किया, महापरू ने हस्ते हुए हर्दास ठाकुर से पूछा, हर्दास तब क्या समाज आ रहा है, हैदाश ठाकुर्ण ने बोला महाप्रु से, महाप्रभू आपकी जो भी कृपा हो वो सुईकार है, अब इस परकार बोलना था कि चैतन्न महाप्रु ने इशारा किया सारे भक्तों को कि किर्तन चालू करो और उस समय जोर जोर से किर्तन होने लगा, सारे भक्त किर्तन करने लगे, सरूप दौमदर गोस्वामी उसमें अगुआ थे, सबसे आगे थे, और सारे भक्त निर्त करने लगे, किर्तन करने लगे, वक्रेशर पंडित निर्त कर रहे हैं महाप्रु भी किर्तन कर रहे हैं नित्य कर रहे हैं और सभी भक्तों ने हरदाश ठाकूर को घेर लिया वो लेटे हुए थे हरदाश ठाकूर लेटे हुए अस्वस्थता के कारण उठ नहीं पा रहे हैं और सारे भक्तों ने इनको हरदाश ठाकूर को घेर लिया और घेर करके किर्टन किल रहा है नित चल रहा है महाप्रभू उसी समय कितन को रुकवाते हैं और हरदाश ठाकूर को हरदाश ठाकूर की प्रसंशा करने लगते हैं ऐसे प्रसंशा करने लगते हैं कविराज गो समय बोलते हैं कि ऐसा लगता है कि इतनी सारी प्रसंशा करने लगते हैं हर्दाश ठाकूर की प्रसंशा करके चैतन महापरू को अत्यंत आनंद कानुभा होता है और जब सारे भक्त हर्दाश ठाकूर की प्रसंशा सुनते हैं तो उनको बड़ा विश्मे होता है कितने महान चरित रहे हरदाश्ठाकूर का इसी बीच हरदाश्ठाकूर प्रभू से निवेदन करते हैं कि आप कृपा करके मेरे निकट ही बैठिये जैतन महाप्रू से अपने निकट उनको बिठाते हैं और अपने नेत रुपी भावरों से प्रभू के मुख कमल के मकरन दरस का पान करने लगते हैं वे भगवान के चरण कमलों को उठाकर अपने हिदय के उपर विराजमान करते हैं तत्पष्चार जितने भी भक्त वहाँ पर उपस्तित हुए थे सबकी चरण धोली को लेके अपने मस्तक पर लगाते हैं और भगवान के मुख माधरी का पान करते हुए वे बोलने लगते हैं स्री कृष्ण चैतन्या और ऐसा कहते हुए नाम के साथ ही अपने प्राणों का उठसर्ग कर देते हैं जब सभी भक्तों ने देखा कि हरदाश ठाकुर ने अपने प्राणों का किसी योगेश्वर की भाती उत्सर कर दिया तो सभी को भीश्म पितामा की याद आ गई कि भीश्म पितामा की तरह हरदाश ठाकुर ने अपने प्राणों को अपनी इच्छा से त्याग दिया और फिर जोर का उद्दाम का किर्तन चालू हो गया, सबी जोर जोर से बोल रहे थे हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, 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 कृष्णा आउद देखाना था और हरदाश ठाकूर को गोद में उठा लिया हरदाश ठाकूर के शरीर को गोद में उठाते हुए वे भी नृत्य करने लगे किर्टन करने लगे जब भक्तों ने इस प्रकार की दशा देखी तो किर्टन और तीव्र हो गया और तेज हो गया महापरू के जितने भी परिकर थे स्वरूप दामोदर्गो स्वामी स्वर्भाम बटा चहरिया रामानंदर आए सबी जोर जोर से किर्टन कर रहे है और जोर जोर से नृत्य हो रहा है वक्रेशर पंडित नृत्य कर रहे है स्व bir तेछ बत्य परिकर रहे है जोर से किर्टन हो रहा है ह셔야ेया हारे क्रिशना आधर होग जता गोड में उठाए-उठाए नृत्य कर रहे हैं किर्तन कर रहे हैं नाच रहे हैं गा रहे हैं तभी स्वरूप दामोदर्गोस्वामी ने उनको चाइताया फिर एक बिमान पर आरोहित किया गया, अर्थी पर बिठाया गया, और फिर सब लोग समुद्र के निकटी जाने लगे, समुद्र पर जा रहे हैं, और उनकी शोभाय आतर निकल रही है, सब किर्टन को जोर जोर से उचारण कर रहे हैं, और वहां पर मृत्य हो रहा है, गान हो लाया, और उसी समय चैतन महापुरू ने घोषना किया, चूकि समुद्र ने हरदाश ठाकूर के दिव शरीर को धोया है, आज से ये महा तीर्थ हो गया है, इसलिए आज भी हम लोग जगरनात पुरी जाते हैं, तो समुद्र इसनान करते हैं, क्योंकि चैतन महापुरू ने ऐसा घोषना किया, कि ये महा तीर्थ हो गया, फिर जो जल जिसने हरदाश ठाकूर के शरीर को धोया था, सभी भक्त उस जल को लेके पीने लगे, फिर उसके बाद एक बड़ा सा गद्धा खोदा गया था पहले से ही, और हरदाश ठाकूर के शरीर को उसके अंदर रखा गय फिर चैतन महा परू सभी भक्तों ने जगनात के चंदन प्रसाद को हरदाश ठाकूर के अंगों के उपर लेपन किया, और भी प्रसाद, मौला प्रसाद, वस्त प्रसाद, महा प्रसाद को वहां पर लाके हरदाश ठाकूर को अर्पित किया, और फिर चैतन महा परू अपने हाथों से हैदाश ठाकुर के उपर बालू डालने लगे उसके बाद सभी भक्तों ने भी बालू डाली और उसके बाद जब बालू डाल लिया तो उस इस्थान को थोड़ा सा उंचा करके एक गद्धी टाइप से बना दिया गया उस इस्थान को चिन्हित करने के लिए और उसका परिक्रमा किया महाप्रूव सारे भक्तों ने फिर महाप्रूव सभी भक्तों को लेकर समुद्र में स्नान किये और स्नान करने के बाद पुना इस्थान पे आये उस समें भी हो सकता, ऐसे ना रहा हो, लेकिन बजार उसमें भी लगती थी, उसमें भी प्रसाद इस तरह से भीकता था, और चैतने महाप्रभू अपना उत्तरी अवस्त्र निकाल करके, सभी जितने वहाँ पर व्यापारी थे, उनसे भिक्षा मांगने लगे, वे बोलने लग कि मुझे हरदाश ठाकुर का उत्सव करना है, आप लोग कृपा करके मुझे प्रसाद की भीक्षा दीजिए, आप जब सारे व्यापारियों ने सुना कि चैतने महाप्रू भीक्षा मांग रहे हैं, तब तो वे सब पानी पानी हो गए, और जितना भी पुरी दुकान अपन जाए गंभीरा में मैं सब काम कर लूँगा, स्वरूद आवद गोस्वामी ने चार वैष्णों को वहें पे रखा और चार कहारों को भी वहीं पे रखा, और सारे दुकानदारों से बोला, कि आप सब जो जितना भी आपके पास प्रशाद है, उसमें से चार-चार मुठी ले के आई है, जादा मत ले के आई है, तो फिर भी इतना जादा प्रशाद वहां पे इकठा हो गया था, कि कुछ कहनों को नहीं, वाणिनात पतनायक ये भी खुब सारा प्रशाद ले के आए, महापरू के सामने, और उसी दिन महापरू का निमंतरन था काशी मिश्र के घर में, तो वही खुब सारा प्रशाद ले के आए, तो धेर सारा प्रशाद हो गया था, महापरू ने सभी को पंगत में बिठाया, और पंगत में बिठाकर वह स्वयम सबको प्रशाद परोसने लगे, लेकिन महापरू को थोड़ा मुड़ा महापरू को थोड़ा मुड़ा मह के अंदर भर गई है। भगवान को भक्तों को प्रेम से प्रसाद खिलाना चाहिए। पचाने के जीमिदारी उनकी है। वो उनको देखना है कितना खाना है। लेकिन अपनी दरफ से भर भर के प्रसाद खिलाना चाहिए। तो महापुरु इतना प्रसाद दे रहे थे कि भी भाक्त प्रसाद को छुएगा तक नहीं. तो आप कृपा करके बैठिये, ब्रह्मानन्द भारती और पौर्वानन्द पूरी ये आ गए हैं, ये सन्यासी आपके साथ बैठ के प्रसाद पाएंगे, और आप बैठिये, हम लोग ये सब प्रिवेशन का काम करेंगे. तो फिर बस पांच मिलेट में इसको पूरा कर देते हैं, प्रसाद भी होना है इदार. तो महाप्रभू, महाप्रभू जो है बैठ गए प्रसाद पाने के लिए, और आगरह पूरवक सभी ने महाप्रभू को प्रसाद परोसा, और महाप्रभू प्रसाद पाने लगे, और उसके बाद सब भक्त भी प्रसाद पाने लगे, और महाप्रभू लेकिन बीज बीज में बोलते जा रहते हैं, और दो और दो जितने भक्त उनको और खिलाओ और खिलाओ और खिलाओ और सभी भक्तों ने यहां गले तक बहर भर के प्रसाद खा लिया अब प्रसाद कहाने के बाद सभी भक्त वहां से उठे समने हाथ पना हाथ पर धोए और इसके बाद महाप्रभु ने सभी को जो भी उस सुच्छों में आये थे, सभी को माला दिया, चंदन दिया, और आशिरवाद दिया, आशिरवाद क्या दिया, इसको जल्दी से गा लेते हैं, और इस कथा का हम समापन कर देंगे, अभी हमारे पास पांच मिनिट है, हरी दा सेर विजा योच्छों ये करिला दर्शाना, ये इहानत करिला, ये करिला स्किर्टाना, ये तारे बालुका दिते करिला गमाना, तारा मद्दे महोच्छा वे ये करिला भुजाना, आची रे साबारकार हवे क्रिष्ण प्राप्ति, हरी दा सादर्शा निहाए अच्छे शक्ति, यही वाला है, आगे आगे करिए, और आगे, और आगे, और आगे, तो महापरू बोलने हैं कि, जिस किसी ने भी हरिदास के विजेश उत्सों का दर्शन किया, जिस किसी ने भी यहाँ पर मृत्ति किया है, जिस किसी ने यहाँ पर किर्टन किया है, जिस किसी ने भी यहाँ पर बालू दिया है, और जो कोई भी हरिदास ठागुर की यात्रा के साथ चला है, जिस किसी ने भी हर्दास ठागुर के महुत्सों में भोजन किया है उस सबी को बहुत जल्दी ही कृष्ण की प्राप्ति हो जाएगी हर्दास ठागुर के दर्शर में ऐसी सकती है नामाचार इशिला हर्दास ठागुर की नमाजार शिला हरदाश ठाकुर की इसके बाद शीचेतन महापरो बोलने लगे हरदाश ठाकुर की किर्टी का बखान करने लगे, वे बोलने लगे कि हरदाश ठाकुर जब इस संसार को छोड़के जाना चाहरते थे तो मेरे भी ऐसी सामर्थ नहीं थी मैं उनको रोक सकूँ उन्होंने भीश में पितामा की तरह इस संसार का त्याग कर दिया एक योगेश ठाकुर की भाती उन्होंने इस संसार का त्याग कर दिया हरदाश ठाकुर इस प्रिथवी पर मुकुट मड़ी के समान है और आज यह प्रिधिवी उस रत्न से हीन हो गई आप सभी मेरे साथ पीछे बोलिए महाप्रव बोल रहे अपने भक्तों से आप सभी मेरे साथ पीछे बोलिए जै जै हरिदास जै जै हरिदास जै जै हरिदास जै जै हरिदास इस प्रकार हरदास ठाकूर के लिए जय धनी हुई, किर्तन हुआ, अनृत्य हुआ, भक्ति उन्ह ठाकूर जब उन्होंने ग्रहस्त धर्म से वैराग के ग्रहन किया, तो वो इन्हीं हरदास ठाकूर की समाधी के पास ही रहते थे, और आज भी आप हरदास ठाकूर की समाधी प पनवाद करूँगा, He reasons ill, who tells that Vaisnavas die, when thou art living still in sound, the Vaisnavas die to live, and living try to spread the holy name around. बोल रहे हैं, ऐसा व्यक्ति कुतर्क करता है, जो ऐसा बोलता है, कि Vaisnavas अपने अपने उपदेश में, अपनी शिक्षा में, हमेशा अमर हो जाते हैं. Vaisnavas लोग यदि मरते हैं, तो आपने जीने के लिए मरते हैं, और यदि जीते हैं, तो हरि नाम का प्रचार करते हुए。 तो ये हरिधाष ठागुर के जीवन पर अख़र सा सत्य होता हैं. हड़ाष ठागुर की नामाचार शिला हरिधाष ठागुर की अपनी वाणी को यहीं पर विनान देते हैं वनना ज्यादा हंदेर करेंगे तो लोग बेचान हो रहे हैं प्रसाद के लिए Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare नामाचारश लहरदास्ट अगुर की सीला प्रोपाद की सामवेद गौर भक्त विरिंद की नितायगोर प्रेवानन्दे Hare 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 Krishna मैं भूल जाता हूँ